Good morning everybody. Team Dreamality की ओर से मैं संजीव कुमार सिंह आप सभी लोग का स्वागत करता हूँ आज के इस special Saturday morning session morning training के लिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जान रहे हैं 11 बजे हमारा सेशन है और ठीक 11 बजे हमने स्टार्ट कर दिया इस पार्ट को। फ्रेंड्स, बोलना चाहूँगा कि एक काम कीजिए, आप सभी लोग तुरंत तुरंत जाइए और स्क्रीनशॉट कीजिए इस प्रोग्राम का और जल्दी से अपने ग्रुप में, अपने टीम में तुरंत इसको मैसेज कीजिए कि ये स्टार्ट हो चुका है, जल्दी आइए, राइट, सो that कि आज इसका फायदा सबसे पहले वो लोग उठा पाए। हम लेना चाहेंगे और उसके साथ साथ हम शुरू करेंगे। और आज की जो स्पेशल ट्रेनिंग है विद अ स्पेशल पर्सन, और इसके बारे तो आपको जानकारी है ही कि आज किस चीज की ट्रेनिंग है, फिर भी कुछ ऐसे लोग होंगे जो आज पहली बार इसको सुन रहे हैं, राइट। मैं बताना चाहूँगा कि आज का जो प्रोग्राम है वो एक स्पेशल प्रोडक्ट के ऊपर में है, जो कि कहा जाए तो एक जरूरी चीज है हर इंसान के घर पे, हर वो ऐसी जगह पे जहाँ पे होती है चीजें पोल्यूशन। जी मैं बात कर रहा हूँ sharp टेक्नोलॉजीज की तरफ से हमारे sharp air purifier, right. Friends, बोलना ये चाहूंगा कि ये जो sharp air purifier है, ये जो sharp air purifier, इसकी नॉलेज अगर आपके पास में होगा तो जाहिर सी बात है आपको दो फायदे होंगे। एक फायदा क्या कि आप अपने टीम के, अगर आप टीम, आपकी बिजनेस है, आपकी टीम है यहाँ पे, तो आप अपनी टीम को खुद समझा पाएंगे, राइट। और अगर दूसरा फायदा आपको क्या होगा कि यदि आप किसी भी व्यक्ति के पास जाते हो इसको प्रोजेक्ट को बताने के लिए, तो आपको किसी और की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद इसको खुद ब खुद बता सकते हो, राइट। बहुत टेक्निकल चीज नहीं है, लेकिन हम सोचते हैं कि अरे ये बहुत टेक्निकल चीज है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और आज मैं जो बता रहा हूं कि आज जो प्रोग्राम आप लोगों को मिलने वाला है, ये खास subhendu mazumdar जी, जो कि आज इस ट्रेन, ट्रेनिंग के पार्ट हैं, उन्होंने ट्रेनिंग सब लेंगे, आपको कुछ ऐसी चीजें बताएंगे जो आज शायद पहली बार इस vestige के और इनफैक्ट team dreamality के प्लेटफॉर्म पे होगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत जल्द वो आ रहे हैं स्क्रीन पर और जल्दी से स्क्रीनशॉट उम्मीद है कर चुके होंगे आप लोग। भेजिए अपनी टीम को, जल्दी जल्दी बुलाइए, because शुरुआत के हो सकते हैं पांच सात मिनट कॉमन रहेगा, लेकिन उसके बाद जो ट्रेनिंग होगी, नोट डाउन कीजिएगा, स्क्रीन रिकॉर्ड कीजिए, वॉइस रिकॉर्ड कीजिए, जो भी कीजिए, क्योंकि ये जरूरी है आपके लिए। Because इस कोविड नाइनटीन के स्पेशल के कोविड नाइनटीन के समय ये जो हमारा जो प्रोडक्ट है, ये कैसे हमें और फायदा दिलाएगा, कैसे हमारे लाइफ में हमें बचाएगा, ये सब चीजों के ऊपर आज हम लोग चर्चा करेंगे। फ्रेंड्स, चलिए हम चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए कहेंगे कि team dreamality की तरफ से तरह-तरह के प्रोग्राम्स हमेशा होते आए हैं और आते भी रहेंगे। और ये वेबिनार की जो बात करता हूं तो ये वेबिनार not only ये लॉकडाउन के समय शुरू हुआ, सन 2016 से फिर हम लोग वेबिनार कर ही रहे हैं, राइट। और अब तो every day we are on webinars, right. Friends, team Dreamality का गठन सन 2016 में हुआ था और उसके फाउंडर मेंबर है मिस्टर सुशांत महंती जी।
सुशांत सर रहने वाले कटक उड़ीसा से हैं और उन्होंने vestige को एज अ करियर ज्वाइन किया 2008 के मई महीना में। दोस्तों, उस वक्त और आज का माहौल बदल चुका है। वो जो सारी तकलीफें थी, प्रोडक्ट्स कम थे, डीएलसीपीज नहीं थे, सीनियर्स दूर थे, सिस्टम नहीं था, उस हिसाब से काम करते थे और वहां से लेके सफलता प्राप्त की। और उन्होंने हमेशा कुछ नया करने के लिए चाहा और वो कर भी रहे हैं। और देखिए ना, team dreamality के माध्यम से एवरी सैटरडे एक कंपनी की तरफ से कोई ट्रेनर हो या हमारे ट्रेनर हो, वो आते हैं और आपको मदद करते हैं नई कुछ जानकारी देने के लिए। आइए दोस्तों, मिलते हैं हमारे team dreamality के founder, double universal crown director mister Sushant Mohanty sir से। मैं रिक्वेस्ट करूंगा सुशांत सर, आप हैं स्क्रीन पर ऑनलाइन, तो प्लीज आ जाए। And welcome to this platform sir, team Dreamality. और आज का जो प्रोग्राम है उसमें आपका भी बहुत बहुत स्वागत है and thank you so much for being with us sir. Sir
Thank you, good morning to all of you. और आज product training program air purifier की प्रोडक्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम और शुभेंदु जी ऑलरेडी, subhendu mazumdar जी ऑलरेडी आ चुके हैं। बस अभी दो मिनट के अंदर वो आपके बीच आएंगे और वो प्रोडक्ट ट्रेनिंग सेशन को शुरू करेंगे। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, team dreamality की जो कि हमेशा एक ही कोशिश से आप सबके पास बेहतर ट्रेनिंग प्रोग्राम, बेहतर अपॉर्चुनिटी प्रोग्राम पहुंचाए और जिसकी वजह से हम मार्च के महीने 2016 से तो वैसे वेबिनार करने की मार्च के महीने से जब से लॉकडाउन शुरू हुआ तभी से हम रेगुलर वेबिनार करें, हर दिन पांच से छह तरीके के वेबिनार, बिजनेस अपॉर्चुनिटी प्रोग्राम जो कि सोमवार से शुक्रवार तक, ट्रेनिंग प्रोग्राम है, बहुत कुछ। और उसमें कल यानी रविवार हमारा स्पेशल दिन होता है, तो रविवार कल एक प्रोग्राम है, वो है digital business building seminar. Yes, इस प्रोग्राम के तुरंत बाद आप सभी के पास कल की प्रोग्राम की पोस्टर पहुंच जाएगा और ये प्रोग्राम हमारे फेसबुक पेज पर लाइव होगा। जितने भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर है वो सब उसे अटेंड करेंगे। इसी के साथ साथ आप अपने नए गेस्ट को भी वो लिंक भेज सकते हैं ताकि वो उसे देखे, वो क्योंकि बिजनेस बिल्डिंग सेमिनार होगा क्या, शुरुआत में सबसे पहले रहेगा मेरा अपॉर्चुनिटी प्रेजेंटेशन। इसी के बाद जितने भी हमारे स्टार एंड वो लीडर है उन सबको वहां पर बुलाया जाएगा, वो अपनी टेस्टिमोनी देंगे, लाइव टेस्टिमोनीज, और इसी के साथ साथ जो भी हमारे नए ईगल हुए उन सबको सम्मान किया जाएगा। इस वजह से कल की प्रोग्राम बहुत ही स्पेशल है, उसे मिस मत करिए। इस आज की प्रोग्राम बाद ही आपको उसकी पोस्टर वगैरह सब मिल जाएगा। और अब चलते हैं आज के सेशन में, और आज है air purifier. Air purifier जो कि एक आ, बोल सकते हैं एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपको बिजनेस को बहुत तेज देने में मदद करता है, आप इनकम को बहुत ज्यादा ग्रोथ देने में मदद करता है, एक हाई वॉल्यूम प्रोडक्ट, और इस प्रोडक्ट की जरूरत बहुत ज्यादा है। जैसे आज से करीबन तीन साल पहले इस प्रोडक्ट लॉन्च हुआ, तीन से चार साल पहले, उस समय इंडिया मार्केट में air purifier की इतनी अवेयरनेस नहीं था, लेकिन धीरे धीरे बढ़ते हुए अभी तो बहुत से दूसरे कंपनी में आ गए हैं। लेकिन हाँ, हमारे इस प्रोडक्ट में क्या खासियत जिसकी वजह से ये प्रोडक्ट मार्केट में हर कोई लेना चाहेगा और सबसे बड़ा चीज आज के समय में कैसे क्या होगा उस बारे में हम बात करेंगे। और उस बारे में हमें बताने के लिए मिस्टर subhendu mazumdar, उनसे बेहतर और कोई नहीं हो सकते। तो हम सब आज लकी है कि मिस्टर subhendu mazumdar जी हमारे बीच आ चुके हैं और आज हम उनसे ट्रेनिंग लेंगे। तो समय लेना नहीं चाहूंगा ज्यादा, तो इन्वाइट करना चाहूंगा मिस्टर subhendu mazumdar जी को सामने। subhendu mazumdar जी अपनी ऑडियो और वीडियो ऑन करके आ जाइए सामने।
Good morning, good morning everyone.
Good morning sir, welcome welcome हमारे इस product training session में।
Good morning, good morning Sanjeev ji.
Thank you
Digital, digital सलाम।
हाँ सर, डिजिटल सलाम, डिजिटल सलाम। Good morning sir, thank you.
Morning sir. बस मैं आपको
Good morning. तो आप मुझे को प्रेजेंटर बना देंगे तो मैं स्टार्ट कर दूंगा।
हाँ जी हो गए सर, आप बन गए सर।
ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। तो, अ, जैसे, अ, जैसे कि, अ, सुशांत जी ने कहा है कि आज का जो सेशन होगा इसको हम थोड़ा स्पेशल रखेंगे। इसमें purely and purely marketing point of view से करेंगे। हम ये जानेंगे कि हम अपने बिजनेस को कैसे बढ़ा सकते हैं और सबसे ज्यादा जरूरी कि हम अपने सक्सेस रेट, सक्सेस रेट के बारे में मेरी बात होती रहती है। और, अ, सक्सेस रेट का मतलब यह है कि अगर आप 100 लोगों को air purifier के बारे में बताते हैं तो आज की डेट में हो सकता है 5 या 6 लोग आपसे प्योरीफायर खरीदते हैं। लेकिन मैं आपको प्रॉमिस करना चाहता हूं आज के ट्रेनिंग के बाद आपका सक्सेस रेशियो जो है, सक्सेस रेट 50 तक हो जाएगा। मतलब आप 100 लोगों को बात करेंगे तो 50 लोग air purifier आपसे खरीदेंगे, ये मेरा प्रॉमिस है।
अरे वाह,
ठीक है, तो आज के प्रेजेंटेशन का टारगेट ये है।
अरे वाह।
तो, अ, प्रेजेंटेशन का टोटल ड्यूरेशन हम रखेंगे लगभग 35 टू 40 मिनट्स, ठीक है। और उसमें उसके बाद फिर, अ, संजीव जी या सुशांत जी, अ, फिर हम क्वेश्चंस लेंगे।
सवाल जवाब राउंड थोड़ा क्वेश्चन आंसर राउंड। जी
कोशिश, हाँ, कोशिश करेंगे 30 मिनट्स के अंदर हो जाए और उसके बाद, अ, क्वेश्चंस लेंगे। Is that okay? Start करते हैं।
यस, परफेक्ट है जी, आप स्टार्ट करिए। ओके,
ठीक है। अ, मैं आपको कुछ बिजनेस अपॉर्चुनिटी के बारे में बताऊंगा। अच्छा, अ, मैं ये वीडियो को डिसेबल करता हूं ताकि स्क्रीन पूरा दिखाई दे, है ना? स्क्रीन पूरा दिखाई देना जरूरी है। आप मुझे एक बार, अ, कंफर्म करिएगा कि, अ, स्क्रीन, स्क्रीन
Yes.
हाँ स्क्रीन दिख रहा है।
दिख रहा है?
हाँ सर, स्क्रीन दिख रहा है।
ठीक है, ठीक है, okay. We start our session. Good morning everyone once again. और मैं ये बताना चाहता हूं आपको कि आज आज के सिचुएशन से हम लोग सब वाकिफ हैं, हम लोग सब अवेयर हैं कि आज सिचुएशन किस तरीके से है हमारे आसपास। कोरोना वायरस के बारे में हम लोग सब जानते हैं, हमारे इम्यूनिटी के बारे में हम लोग सब जानते हैं। आज मैं आपको एक अलग सा नजरिया, एक अलग सा पर्सपेक्टिव, अलग सा व्यू मैं देना चाहता हूं आप लोगों को ये सिचुएशन को लेके, और इस इस सिचुएशन में हम लोगों को air purifier से कैसे मदद कर सकते हैं, ये थोड़ा सा आप इस बात पे ध्यान दीजिएगा। We are not taking advantage of this situation, we are not trying to take advantage of this situation. हम ये कहना चाह रहे हैं कि हम आज अपने air purifier से लोगों को किस तरीके से मदद कर सकते हैं। ओके, let's start के यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके स्क्रीन के ऊपर ये ड्रॉपलेट्स ट्रांसमिशन के बारे में बात की जा रही है। ये देखिए ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन। पहले हम ये समझते हैं कि ड्रॉपलेट्स होता क्या है, ठीक है। तो आप, आप, आप लोगों से सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप एक पेन एंड पेपर या नोटपैड अपने पास रखिए, चूंकि मैं कुछ नए टर्म्स, नए वो शब्द का इस्तेमाल करूंगा और आपके बिजनेस को बढ़ाने के लिए और सक्सेस रेट को, जो हमारे आज का टारगेट है कि आपका सक्सेस रेट हम बढ़ाएंगे, सक्सेस रेट को बढ़ाने के लिए ये जो टर्म्स है, ये जो शब्द है, ये इंपॉर्टेंट है और ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चीज को आप नोट करके रखिए, ठीक है। और पहले हम ये समझते हैं कि ड्रॉपलेट्स का मतलब क्या है। आपको मैं ये बताना चाहता हूं कि जब हम बात करते हैं, जब हम सांस छोड़ते हैं, जब हम हंसते हैं, गाना गाते हैं, या जैसे मान लीजिए कोई छींकते हैं, ठीक है ना, तो हमारे मुंह से पानी की बूंदें निकलती हैं। आपने नोटिस किया होगा कि जब हम छींकते हैं तो अगर हमने हाथ में छींका या रुमाल के ऊपर छींकते हैं तो कुछ पानी की बूंदें जो है, पानी के जो ड्रॉपलेट्स है, वो हमें दिखाई देते हैं, जो कि बड़े बूंदे होते हैं, बड़े ड्रॉपलेट्स होते हैं। लेकिन ज्यादातर जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो हल्के होते हैं, छोटे होते हैं, इनविजिबल होते हैं। मान लीजिए जब हम सांस छोड़ रहे हैं या बात कर रहे हैं तब भी कई सारे ड्रॉपलेट्स जो है मुंह के अंदर से निकलते हैं, जो हमें दिखाई नहीं देते, इनविजिबल होते हैं। ठीक उसी तरीके से जैसे कि मैंने कहा कि ये जो जितने भी एक्टिविटीज है उसके जरिए हमारे मुंह से पानी के बूंदे, जिसे ड्रॉपलेट्स कहा जा सकता है मेडिकल टर्म, टर्मिनोलॉजी में, ड्रॉपलेट्स निकलते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कुछ विजिबल होते हैं, कुछ इनविजिबल होते हैं, और ज्यादातर जो ड्रॉपलेट्स होते हैं इनविजिबल होते हैं। अब, अब आते हैं आज के कंडीशन में। आज के कंडीशन में जो कोविड नाइनटीन, जो कोरोना वायरस है, जो आ, ये अकेले नहीं निकलता। और इसमें जो क्रॉस इन्फेक्शन का जो खतरा रहता है, ये जो पानी के बूंदे जो निकलते हैं, ये जो कोरोना वायरस है, ये पानी के बूंदे के अंदर ट्रैवल करता है। मतलब हमारे मुंह से जब निकलते हैं तो कोई मान लीजिए कोई इन्फेक्टेड पर्सन है बट एसिम्टोमेटिक है, मेरे कहने का मतलब है अगर कोई इन्फेक्टेड है लेकिन सिम्टम नहीं है उनको, तो उनके मुंह से जो पानी के बूंदे निकलेंगे या ड्रॉपलेट्स निकलेंगे उसके अंदर कोरोना वायरस होगा। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि जो ये बूंदे निकलते हैं, ये बूंदों के अंदर कोरोना वायरस होते हैं और ये ज्यादातर केसेस में इनविजिबल होते हैं, हमें दिखाई नहीं देते। और जो दिखाई देते हैं वो भारी होते हैं, वो तो सेटल कर जाएंगे, वो तो बहुत ज्यादा दूर तक पहुंचेगा नहीं, लेकिन जो दिखाई नहीं देते वो ज्यादा दूर तक पहुंच सकते हैं, जो आ, मतलब इसलिए पहुंच सकते हैं कि वो हल्के होते हैं। अब आपको, अब आप देखिए, आप इसको अप, हमारे करंट सिचुएशन से अगर लिंक करेंगे तो आपको मालूम है कि आज हम सोशल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं, आज हम आ, मास्क पहनने की बात करते हैं। अब अब आपको मैं समझा पाया कि हम सोशल डिस्टेंसिंग क्यों कर, करना चाहते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग इसलिए करते हैं ताकि ये जो पानी की बूंदे, ये जो ड्रॉपलेट्स है, एक दूसरे के आदमी में ना जाए, एक दूसरे से प्रिवेंट करे, एक दूसरे से दूर रहे, थोड़ा सा दूर रहे तो ये पानी की बूंदे जो है डिसिपेट हो जाएंगे, पानी की बूंदे एक आदमी से दूसरे आदमी तक नहीं पहुंचे। मतलब ये आप समझ सकते हैं कि अगर दोनों ही आदमी मास्क पहने हैं और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहे हैं तो जो ये ड्रॉपलेट्स है, ड्रॉपलेट्स का जो ट्रांसमिशन है, क्रॉस इन्फेक्शन है, एक आदमी से दूसरे आदमी से पहुंचने का खतरा काफी कम हो जाता है। और ये जो ड्रॉपलेट्स है, ये ड्रॉपलेट्स किस तरीके से दूसरे आदमी को इन्फेक्ट कर सकता है, ये देखिए, आंखों के जरिए इन्फेक्ट कर सकता है, मुंह के जरिए कर सकता है या सांसों के जरिए कर सकता है। मतलब अगर आप आसपास खड़े हैं किसी ऐसे आदमी से जो इन्फेक्टेड है और अगर आप सांसों के जरिए वो ड्रॉपलेट्स शरीर के अंदर ले लेते हैं तो इन्फेक्ट कर सकता है। अगर आप आपके आंखों आंखों में आ जाते हैं तो भी इन्फेक्ट कर सकता है, as per W H O article. अब देखिए, ये जो चीजें होती है, दो कंडीशन होती है, एक होती है आउटडोर कंडीशन, एक होता है इंडोर कंडीशन। आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। आउटडोर का मतलब सड़क के ऊपर या एकदम बाहर, मतलब खुले आसमान के नीचे। वहां पे क्या है कि वहां पे अगर एक नेचुरल एयर करंट रहते हैं, वहां पे एयर करंट होता है वहां पे, तो उस एयर करंट के वजह से जो है, आ, अगर आपने सोशल डिस्टेंसिंग रखा और मास्क पहने हुए हैं, एयर करंट चूंकि है, एक एयर की मूवमेंट है, नेचुरल मूवमेंट है, आउटडोर में क्रॉस इन्फेक्शन का खतरा काफी हद तक कम हो जाता है।
लेकिन जो सबसे जरूरी बात मैं अभी आपको कहने वाला हूं और जो मैं आपको शुरू में कह रहा था कि लोगों को हम मदद करेंगे, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि एयर कंडीशन्ड इंडोर एनवायरनमेंट में, एयर कंडीशन स्पेस में ये जो सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स है, मैं आपको समझा पा रहा हूं, आप ये टर्म्स जो है आप नोट करके रखिए। ड्रॉपलेट्स के बारे में हमने समझ लिया। अब ये जो इंडोर एनवायरनमेंट में जो है ये बन जाता है suspended invisible respiratory droplet. Suspended क्यों? सस्पेंडेड का मतलब यह है कि ये काफी देर तक हवा में रह जाएगा, हवा में तैरता रहेगा, हवा में फ्लोट करता रहेगा, ठीक है ना। क्यों फ्लोट करता रहेगा? क्योंकि एयर कंडीशन जो है उसको घुमाते रहते हैं, एयर कंडीशनर से आप उसको कम नहीं कर सकते। एयर अगर मान लीजिए कोई डेढ़ सौ स्क्वायर फीट का एयर कंडीशन स्पेस है, वहां पे अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है एसिम्टोमेटिक, तो उसके जो ड्रॉपलेट्स है वो हवा के अंदर तैरते रहेंगे काफी देर तक, जो कि आउटडोर में आउटडोर में इसका खतरा नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि हवा की मूवमेंट है, हवा की एक नेचुरल मूवमेंट है, राइट। हवा के नेचुरल मूवमेंट के वजह से वो फैल जाते हैं, वो डाइल्यूट हो जाते हैं। लेकिन इंडोर स्पेस में चूंकि वो बंद है कमरा, छोटा कमरा है, एयर कंडीशनर चल रहा है, तो ये सस्पेंडेड रहेगा हवा में काफी देर तक। इनविजिबल क्यों रहेगा? क्योंकि हमें दिखाई नहीं देते, वो चीजें दिखाई नहीं दे रही हमें। Suspended invisible respiratory droplet, respiratory क्यों? चूंकि हमारे मुंह से निकलते हैं वो, ठीक है ना। तो ये हो गया एयर कंडीशन रूम में हमें सबसे खतरा जो है सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से है। I hope आपने नोट कर लिया होगा इस चीज को। और ये जो है सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, ये एयर कंडीशनर से और सीलिंग फैन से कभी भी कम नहीं होंगे, मतलब वो घूमते रहेंगे, कमरे के अंदर घूमते रहेंगे और ज्यादा देर तक रहेंगे। तो अगर आपने क्रॉस इन्फेक्शन को रोकना है तो आप सिर्फ और सिर्फ सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहन के नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपने मास्क पहना भी हुआ है और अगर सोशल डिस्टेंसिंग आपने रखा भी है एक एयर कंडीशन कमरे के अंदर, तो भी चूंकि वो बहुत ज्यादा देर तक वो सस्पेंडेड रहते हैं हवा में, तो खतरा रह जाता है हमारे मुंह के अंदर आने से, आंखों के आने से या सांसों के जरिए क्रॉस इन्फेक्शन का। मैं I hope मैं आपको समझा पाया। यह बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आपको हमने ड्रॉपलेट्स के बारे में बताया कि ड्रॉपलेट्स निकलते कैसे हैं, ड्रॉपलेट्स खतरनाक क्यों है हमने ये भी बताया आपको, और इस ड्रॉपलेट से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क हम क्यों पहनते हैं हमने ये भी बताया आपको। फिर हमने आपको ये बताया कि आउटडोर और इंडोर में दोनों का डिफरेंस क्या है। आउटडोर में इतना खतरा नहीं है चूंकि एक नेचुरल एयर करंट होते हैं जो हवा को डिसिपेट कर देते हैं, ये ड्रॉपलेट्स को फैला देते हैं, डाइल्यूट कर देते हैं। लेकिन यही खतरा जो है अगर आप आ, हमारे घर के अंदर की बात करेंगे या आ, किसी भी एयर कंडीशन स्पेस की बात करेंगे, ये खतरा मल्टीप्लाई हो जाता है, डबल हो जाता है, ट्रिपल हो जाता है। क्यों ट्रिपल हो जाता है? चूंकि एयर कंडीशन रूम में ये सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स काफी देर तक हवा के अंदर घूमते रहते हैं, और अगर कोई आदमी घर के अंदर है या किसी इंडोर एसी एनवायरनमेंट के अंदर है तो उनका खतरा जो है क्रॉस इन्फेक्शन का मल्टीप्लाई कर जाता है। क्या मैं आपको लोगों को समझा पाया ये कॉन्सेप्ट? और इस कॉन्सेप्ट के साथ हम किस किस सेगमेंट में जा सकते हैं, अब उसके बारे में मैं आपसे बात करूंगा कि ये जो कॉन्सेप्ट है क्रॉस इन्फेक्शन को रोकना, सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को किसी भी एयर कंडीशन स्पेस में उसको रोकने के लिए हम किस किस सेगमेंट में जा सकते हैं, किस किस कैटेगरी में हम अपने आ, लोगों को मदद कर सकते हैं। ये आप ध्यान रखिएगा, हम बिजनेस के लिए नहीं कर रहे हैं। प्लीज आप सब लोग एक चीज समझ लीजिए कि हम इसको as a business opportunity, as a ऐसे मत देखिए कि हम फायदे का मतलब ये जो सिचुएशन है उसका फायदा उठा रहे हैं, ऐसा नहीं है। हम इस सिचुएशन में लोगों को मदद करना चाह रहे हैं। आपका थॉट प्रोसेस, आपका पर्सपेक्टिव ऐसा होना चाहिए। तो सबसे पहले हम समझते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में। हमारा जो प्रोडक्ट है आपको पता है, ये मॉडल है J thirty M B F P dash J thirty M dash B, ठीक है। और ये जो है ढाई सौ स्क्वायर फीट के लिए सूटेबल होता है, मतलब ऑप्टिमम होता है ढाई सौ स्क्वायर फीट। वैसे तो आप इसको तीन सौ पे भी लगाइए, तीन सौ में जो है क्लीनिंग स्पीड कम हो जाएगी। अगर आप सौ स्क्वायर फीट पे लगाते हैं तो क्लीनिंग स्पीड बढ़ जाएगी। तो ये है कॉन्सेप्ट। हमारा जो मिड सेगमेंट कैटेगरी का प्रोडक्ट है और ढाई सौ स्क्वायर फीट के लिए है। इस प्रोडक्ट को कहां कहां पे ये प्रोडक्ट मदद कर सकता है, मैं आपको एक एक करके इसके कैटेगरीज मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। बहुत ज्यादा डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूंगा, हल्का हल्का एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप कॉन्सेप्ट समझ जाए और आप आगे इस बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं, इनको आगे मदद कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिविजुअल डॉक्टर्स क्लिनिक के बारे में। मैं इंडिविजुअल डॉक्टर्स की बात कर रहा हूं जो अपने क्लिनिक, अपने घर के नीचे या किसी कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स में उनकी अपनी क्लिनिक होती है, या छोटा सा नर्सिंग होम होगा, या छोटा सा एक छोटा सा एक क्लिनिक होगा जिसमें दो दो तीन डॉक्टर्स एक साथ प्रैक्टिस करते होंगे, इस तरीके के इंडिविजुअल डॉक्टर्स की बात कर रहा हूँ। ये खास करके मैं डेंटिस्ट, पेडियाट्रिक्स मतलब डेंटिस्ट आपको मालूम है, पेडियाट्रिक्स जो बच्चों के डॉक्टर्स है, गायनोकोलॉजिस्ट जो लेडीज के डॉक्टर्स है, ईएनटी खास करके ईएनटी जो ईयर नोज थ्रोट जो, और पल्मोनोलॉजिस्ट जो लंग से रिलेटेड डॉक्टर्स है। मैं इन लोगों की बात क्यों कर रहा हूँ, चूंकि डेंटिस्ट्री की बात अलग है। डेंटिस्ट्री में जो ये ड्रॉपलेट्स है, ड्रॉपलेट्स का खतरा बहुत ज्यादा होता है, चूंकि वो मुंह के अंदर हाई प्रेशर पाइप से वो एक्टिविटी करते हैं जिससे एरोजॉल का जनरेशन होता है। और पेडियाट्रिक्स में इसलिए बात कर रहा हूँ चूंकि बच्चों को बहुत खतरा है। बच्चों बच्चों को जब आप किसी पेडियाट्रिशियन के पास लेके जाते हैं तो क्रॉस इन्फेक्शन से बच्चों को नुकसान पहुंच सकता है। गायनोकोलॉजिस्ट इसलिए चूंकि प्रेग्नेंट लेडीज को हम नहीं चाहते कि प्रेग्नेंट लेडीज अफेक्टेड हो किसी भी तरीके से। ईएनटी और पल्मोनोलॉजिस्ट मैं इसलिए कह रहा हूं कि जो आजकल वल्नरेबल लोग हैं जिनको जल्दी इन्फेक्शन लग सकता है, किस तरीके के लोगों को जल्दी इन्फेक्शन, मतलब जिनको जिनकी इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज्ड है या जिनके लंग जिनके लंग्स की कैपेसिटी थोड़ा वीक है या जिनको कोई रेस्पिरेटरी सिम्टम है जैसे एस्थमा, एलर्जी हो गए, जो रेगुलर किसी रेस्पिरेटरी सिम्टम है, उन लोगों को खतरा पहुंच सकता है। तो इन लोगों के जो डॉक्टर्स है, इंडिविजुअल जो डॉक्टर्स है, वहां पे air purifier लगाने से क्रॉस इन्फेक्शन से मदद मिल सकता है, क्रॉस इन्फेक्शन को आप रिड्यूस कर सकते हैं। और सबसे जरूरी बात जो मैं बताना चाह रहा हूं, मैंने आपको जैसे शुरू में बताया था कि हमारा जो air purifier है वो ढाई सौ स्क्वायर फीट कवर करता है और ज्यादातर जो ये इंडिविजुअल डॉक्टर्स के क्लिनिक है, मैं खास करके जो कंसल्टेशन एरिया, मैं कंसल्टेशन एरिया का मतलब है जहां पे आप डॉक्टर से बात करते हैं, जहां हम लोग अगर डॉक्टर से मिलने जाते हैं, एक तो होता है वेटिंग एरिया, फिर डॉक्टर हमें बुलाते हैं, जहां पे बुलाते हैं, जहां पे वो इन्वेस्टिगेट करते हैं, बात करते हैं हमसे, वो होता है कंसल्टेशन एरिया। तो कंसल्टेशन एरिया और जो डेंटिस्ट के होते हैं डेंटल ऑपरेटरी, जहां पे वो डेंटल प्रोसीड्योर करते हैं, मैं कंसल्टेशन एरिया और डेंटल ऑपरेटरी की अगर बात करूं, वो 100 से 150 स्क्वायर फीट से ज्यादा नहीं होता है 80 टू 90 परसेंट केसेस में। तो आप ये समझ सकते हैं कि हमारे पास अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ा है। हमारे पास जो प्रोडक्ट है 250 स्क्वायर फीट के लिए है और सौ सौ डेढ़ सौ स्क्वायर फीट से ज्यादा नहीं होता है उनका कंसल्टेशन एरिया। तो यहाँ पे एक बहुत आ, इनको इन लोगों को हम मदद कर सकते हैं because इनके एरिया के हिसाब से हमारे प्रोडक्ट बिल्कुल सूट बैठते हैं 80 से 90 परसेंट केसेस में, ठीक है ना। अब आते हैं दूसरे कैटेगरी में, स्मॉल होम ऑफिस। मतलब आपको पता है कई लोग हमारे आसपास ऐसे हैं जैसे एडवोकेट्स है, सीए है, आर्किटेक्ट्स है या प्रॉपर्टी कंसल्टेंट्स है।
ऐसे कई तरीके के लोग जो है जिनके इंडिविजुअल ऑफिस है, जिनका एक रूम का ऑफिस है या मैक्सिमम दो रूम का ऑफिस होगा। अगर कोई एडवोकेट होगा आ, या कोई सीए होंगे, उनके दो रूम के ऑफिस होंगे जिसमें एक कुछ एम्प्लॉइज होंगे एक दो, और कुछ ऐसे होंगे जो अपने खुद बैठते होंगे। यहाँ पे लोगों का आना जाना है, तो यहाँ पे जहाँ पे लोगों का आना जाना है, आपको नहीं पता ना किस तरीके का आदमी किस तरीके का इन्फेक्शन लेके आ रहा है। तो यहाँ पे भी आप क्रॉस इन्फेक्शन को रोकने के लिए, चूंकि ज्यादातर ये जो है एयर कंडीशन रूम होते हैं, स्मॉल होम ऑफिस या तो ये जो भी एडवोकेट्स के ऑफिस है, वैसे पता नहीं उनके अभी आ, क्या कंडीशन है, वो ऑफिस रोज जा रहे हैं या टेलीफोनिकली सपोर्ट दे रहे हैं, बट जनरली आप उनको आ, इन लोगों के घर में आप या ऑफिस में आप हमारे प्रोडक्ट दे सकते हो। और ज्यादातर इनके जो स्पेस होता है वो दो सौ स्क्वायर फीट से अंदर अंदर का होता है। तो आप देख सकते हैं कि हमारे प्रोडक्ट भी इस कैटेगरी में बहुत सूटेबल है, एकदम सुपर सूटेबल है। ठीक है, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया दूसरा कैटेगरी। तीसरे हैं हॉस्पिटल्स। मैं उन हॉस्पिटल्स की बात कर रहा हूं जो 50 टू 100 बेडेड हॉस्पिटल्स है। मैं ना बड़े हॉस्पिटल की बात कर रहा हूं ना बहुत छोटे हॉस्पिटल की बात, मिड साइज जो हॉस्पिटल्स है, आपको मालूम है कि आज की डेट में दो तरीके के हॉस्पिटल्स हैं। एक है जो कोविड केयर वाले हॉस्पिटल्स है, एक है जो जनरल केयर वाले हॉस्पिटल्स है। मैं जनरल केयर और कोविड केयर दोनों हॉस्पिटल्स की बात कर रहा हूँ। हम आपको मालूम है कि हमारे प्रोडक्ट जो है 250 स्क्वायर फीट है, तो हमारे प्रोडक्ट अगर आप हॉस्पिटल्स को प्रपोज करते हैं तो कहां कहां आप प्रपोज कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहली बात, पेशेंट रूम्स। पेशेंट रूम का मतलब जहां पे पेशेंट रखा जाता है, बहुत जरूरी है, बहुत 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 जरूरी है। मतलब पेशेंट रूम अगर एयर कंडीशनड है तो आप ये समझ सकते हैं कि हॉस्पिटल से इन्फेक्शन पेशेंट को, मतलब आप कोई पेशेंट जो है हॉस्पिटल में कुछ इन्फेक्शन लेके जाते हैं तो क्रॉस इन्फेक्शन से कोई और इन्फेक्शन पेशेंट को लग सकते हैं, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज है। अगर कोई बीमार है उनकी इम्यूनिटी वैसे ही कॉम्प्रोमाइज होती है, तो दूसरे इन्फेक्शन का आ, लगना जो है बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी हाई होता है। तो पेशेंट रूम में बहुत जरूरी है क्रॉस इन्फेक्शन को रोकने के लिए। और हॉस्पिटल से हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन, इस टर्म को भी आप लिख के रखिए, जो हॉस्पिटल से इन्फेक्शन एक आदमी से दूसरे आदमी को पहुंच जाता है। मतलब मान लीजिए कोई पेशेंट कुछ ट्रीटमेंट के लिए गए हैं और दूसरा इन्फेक्शन उनको लग गया है, तो उससे बचने के लिए प्योरीफायर का इस्तेमाल हो सकता है। दूसरा लैब्स, जहां भी मतलब लैब्स में आप जान सकते हैं कि कई सारे लोग जाते हैं, जैसे अल्ट्रासाउंड लैब है, एमआरआई है या एक्सरे है, जितने भी लैब्स है, हाँ, वहां पे प्यूरिफायर से क्रॉस इन्फेक्शन को आप रोक सकते हैं। Changing rooms changing rooms doctors के भी चेंजिंग रूम हो सकते हैं या नर्स के चेंजिंग रूम हो सकते हैं। तो जो भी चेंजिंग रूम्स है वहां पे प्यूरिफायर क्रॉस इन्फेक्शन को रोकने में मदद कर सकता है। डॉक्टर्स के कंसल्टेशन रूम के ऑलरेडी मैं बात कर चुका हूँ इंडिविजुअल डॉक्टर्स के केस में, और हॉस्पिटल में भी अगर डॉक्टर्स के आपको पता है कि हॉस्पिटल में डॉक्टर्स के अलग से कंसल्टेशन रूम होता है जहां पे वो बातचीत करते हैं पेशेंट्स के साथ या पेशेंट के फैमिली के साथ, अटेंडेंट के साथ, वहां पे air purifier लगा सकते हैं। तो हॉस्पिटल कैटेगरी में हम इन जगह अपने air purifier को प्रमोट कर सकते हैं। और ये सारे के सारे जो स्पेसेस है 100-200 स्क्वायर फीट से अंदर अंदर होता है और जहां पे हमारा प्रोडक्ट एकदम सूटेबल बैठता है। फाइनली ये जो है होटल्स, आपको मालूम है कि आज की डेट में होटल्स का बिजनेस बहुत ज्यादा चल नहीं रहा है, धीरे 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 थोड़ा थोड़ा करके आ रहा है होटल का बिजनेस। बट होटल्स के केस में भी आप एज ए बिजनेस अपॉर्चुनिटी उनको बता सकते हैं। मतलब आप उनके कहिए आप इन, आपके लिए इन, इन्वेस्टमेंट नहीं है ये, ये है मतलब बिजनेस अपॉर्चुनिटी। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए कि किसी होटल के गेस्ट रूम में आप लगाते हैं और कोई भी गेस्ट जो आते हैं उनसे कहते हैं आप कि एयर प्योरीफाइड रूम अगर आप चाहते हैं तो सौ रुपए एक्स्ट्रा लगता है आपको। अगर सौ रुपए आप एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं गेस्ट से, जो जो आज की डेट में कोई भी गेस्ट जो है देने के लिए तैयार हो जाएगा सौ रुपए पर नाइट। तो मेरे ख्याल से अगर आपकी आपकी मान लीजिए कि अगर सेवेंटी परसेंट भी ऑक्यूपेंसी हो तो आप दो हजार के आसपास रुपए जो है आपकी पर मंथ रिकवर हो जाता है। दो हजार रुपए पर मंथ अगर रिकवर हो जाता है, इसका मतलब यह है कि आठ से नौ महीने में आपके पैसे रिकवर हो जाते हैं जो आपने इन्वेस्ट किया है। मतलब अगर आपने अट्ठारह हजार रुपए का प्योरीफायर खरीदा है तो लगभग लगभग आठ से नौ महीने के अंदर वो आपका पैसा रिकवर हो जाता है। तो होटल्स में एज अ बिजनेस अपॉर्चुनिटी दीजिए कि कोई भी जो गेस्ट आते हैं आपके होटल में खुशी खुशी वो air purifier ले लेंगे, खुशी खुशी वो, चूंकि उनको तो प्रिवेंट करना है, उनको तो बचना है, तो air purifier जो है खुशी खुशी वो आपसे ले लेंगे। तो air purifier से सौ रुपए, सिर्फ सौ रुपए, मतलब मान लीजिए कि कोई होटल का जो रूम चार्जेस जो है ढाई हजार रुपए है, वहां पे सौ रुपए कोई भी दे देगा, जो मैं थ्री फोर स्टार होटल्स की बात कर रहा हूँ। फाइनली ये जो छोटे बिजनेसेस है, जैसे जो आज की डेट में थोड़ा सा डाउन चल रहा है, बट धीरे धीरे they are coming back, day care centres, salon, boutique और जिम। तो यहाँ पे भी क्रॉस इन्फेक्शन को रोकने के लिए खास करके सलोन में और जिम में, चूंकि धीरे धीरे वहां पे भी लोग जाना शुरू कर रहे हैं, वहां पे क्रॉस इन्फेक्शन को रोकने के लिए हमारा जो प्यूरिफायर जो है मदद कर सकता है। मान लीजिए अगर एरिया बड़ा है, मतलब अगर जिम का एरिया बड़ा है या डे केयर सेंटर या सलोन का एरिया बड़ा है, तो आप मल्टीपल यूनिट्स प्रपोज कर सकते हैं। मतलब अगर कोई हजार स्क्वायर फीट या दो हजार स्क्वायर फीट का एरिया है तो वहां पे हम सौ डेढ़ सौ स्क्वायर फीट के हिसाब से, मैं सौ डेढ़ सौ इसलिए बता रहा हूँ चूंकि वहां पे क्रॉस इन्फेक्शन का खतरा ज्यादा है और बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं वहां पे, तो सौ डेढ़ सौ स्क्वायर फीट के हिसाब से आप accordingly number of units propose कर सकते हैं, ठीक है ना। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको मैं बताने वाला हूं, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। आपने आपने ये तो ये तो देख लिया कि हाँ हम मैंने आपको एक शब्द का इस्तेमाल किया था, सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, इस शब्द का हमने इस्तेमाल किया था। अब आपके मन में सवाल आएगा कि हमारा air purifier, जैसे मैंने आपको बताया, air purifier के अलावा कोई ऐसा चीज है नहीं जो ये सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को निकाल सके, ठीक है ना। ये जो सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स है, इसको निकालने के लिए सिर्फ और सिर्फ air purifier इस चीज को कर सकता है, इस चीज को एफिशिएंटली कर सकता है। मैं आपको अब ये बताना चाहता हूं कि air purifier के अंदर क्या चीज होती है जो इस सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को रिड्यूस करने में मदद करता है। आपके स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं, ये है हमारे फिल्ट्रेशन सिस्टम। हमारे फिल्ट्रेशन सिस्टम के तीन पार्ट्स है। हाँ, एक है प्री फिल्टर, एक है कार्बन फिल्टर, तीसरा है हेपा फिल्टर। हर एक फिल्टर जो है यूनिक है। प्री फिल्टर बाकी ब्रांड से बेटर इसलिए है चूंकि 10 माइक्रोन तक के पार्टिकल्स को रोक सकता है और ये वॉशेबल है। अगर मैं माइक्रोन की बात करूं तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जो हमारे बाल है, मतलब अगर एक बाल की बात करेंगे वो 60 से 70 माइक्रोन के होते हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि 10 माइक्रोन मतलब हमारे बाल से पांच गुना छोटा पार्टिकल को भी हमारा प्री फिल्टर रोक सकता है। तो ये बहुत बेहतरीन बेनिफिट है जो बाकी ब्रांड में नहीं है। हमारे हेपा फिल्टर के बारे में बात करूंगा कि हेपा फिल्टर हमारे हाईएस्ट ग्रेड के हैं, H14 जो ग्रेड माना जाता है हाईएस्ट ग्रेड, H14 grade के हेपा फिल्टर है। इतना ही आप नोट करके रखिए, जो कि 99.97% एफिशिएंसी देता है। मैं बहुत ज्यादा टेक्निकल नहीं बात करूंगा, मैं बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूंगा, बट, बट जो बेनिफिट्स मैं आपको बता रहा हूं आप वो नोट, हल्का सा नोट करके रखिए, उतना बता देंगे तो बहुत हो, होगा। जैसे मैंने आपको बताया 10 माइक्रोन का प्री फिल्टर है और H14 grade का हेपा फिल्टर है। अब मैं बहुत एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आता हूं, इस पॉइंट को थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हमारी ऑब्जेक्टिव क्या है, रूम के अंदर से सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को रिड्यूस करना है, यह है हमारा ऑब्जेक्टिव, ठीक है ना। और उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी यह होता है कि सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को आपको, आप याद रखिएगा, हम बात कर रहे हैं पूरे कमरे के अंदर से सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को रिड्यूस कैसे कर सकते हैं, है ना। तो इसको रिड्यूस करने के लिए जो तरीका हम अपनाते हैं, जो हमारे पास फिल्ट्रेशन सिस्टम है, आपको मालूम है कि हर एक ब्रांड जो है फिल्ट्रेशन सिस्टम देता है, फिल्टर्स देते हैं, HEPA filter, carbon filter, pre filter, हर एक ब्रांड देता है। लेकिन जरूरी ये है कि हर एक ब्रांड तो हेपा फिल्टर, कार्बन फिल्टर देता है, लेकिन कितनी एफिशिएंटली वो फिल्ट्रेशन सिस्टम काम करता है वो सबसे ज्यादा जरूरी है। तो मैं आपको एक छोटा सा वीडियो दिखाऊंगा, सिर्फ एक मिनट का एक वीडियो आपके स्क्रीन के ऊपर। ये वीडियो आप देख लीजिए और इसके बाद मैं आपसे बात करूंगा कि हमारे प्यूरिफायर बेहतर कैसे काम करता है। वीडियो को देखते हैं फिर बात करते हैं। अच्छा, वीडियो में ऑडियो नहीं होगा तो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा आपको कि आ, ये देखिए, मैं कंपटीशन के बारे में बात कर रहे हैं। ये एक एक्सपेरिमेंटल चेंबर है। आप देखिए ये रेड एरो जो है ये हवा को ऊपर की तरफ फेंकते हैं, मतलब कंपटीशन के जितने भी प्रोडक्ट्स है वो हवा को स्ट्रेट ऊपर की तरफ फेंकते हैं, तो सीलिंग से टकरा के फिर वो नीचे आ जाता है। 90 डिग्री ऊपर की तरफ फेंकने से पूरा सर्कुलेशन नहीं होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर का जो फैन है, इस फैन का कोई मूवमेंट नहीं है। इसका मतलब क्या है कि हवा स्ट्रेट ऊपर जा रहा है और एफिशिएंसी, प्यूरिफायर की जो एफिशिएंसी है वो रूम के आसपास, मतलब सॉरी रूम के पूरे कोने कोने में नहीं होगा और प्यूरिफायर के आसपास होगा। अब देखिए हमने एंगल को चेंज किया है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा, ये हमारी यूनिक 20 डिग्री एयर फ्लो है। ये एंगल जैसे ही हमने चेंज कर दिया, आप देख सकते हैं इंस्टेंटली तुरंत जो है इनमें फैन का मूवमेंट शुरू हो गया। इससे हम क्या प्रूव करना चाह रहे हैं, इससे हम ये प्रूव करना चाह रहे हैं, आप देखिए इससे हम ये प्रूव करना चाहते हैं, आपके स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि कंपटीशन के प्यूरिफायर, सिर्फ मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ ये वाला फीचर जो है आपको बाकी जितने भी कंपटीशन के ब्रांड है उनको उनको मतलब निकालने में मदद करेगा, सिर्फ एक फीचर। ये देखिए ये air purifier है, बाकी ब्रांड जो है हवा को स्ट्रेट ऊपर की तरफ फेंकता है जो सीलिंग से टकरा के नीचे आ जाते हैं, हवा गया ऊपर सीलिंग से टकरा के, तो उनकी एफिशिएंसी जो है प्यूरिफायर के आसपास रेस्ट्रिक्टेड हो जाती है। लेकिन हमारा जो 20 डिग्री एयर फ्लो है, यूनिक 20 डिग्री एयर फ्लो, जिसके कारण पूरे रूम से आप बेहतर तरीके से एफिशिएंसी पा सकते हैं, पूरे रूम से, रूम के अंदर से आप सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉप, आपको, आप याद रखिएगा आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, पूरे रूम के अंदर से सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को निकालना है और क्रॉस इन्फेक्शन को रिड्यूस करना है, ये ऑब्जेक्टिव है। क्या आप खुद सोच के देखिए, क्या ये बाकी ब्रांड के air purifier से पॉसिबल है?
आप खुद सोचिए, चूंकि HEPA filter, carbon filter, pre filter सबके होते हैं, लेकिन जब तक ना एक बेटर एयर सर्कुलेशन और एयर फिल्ट्रेशन सिस्टम होगा, तब तक आपके पूरे कमरे से सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स निकलेगा नहीं। इसका मतलब यह है, चाहे आप किसी भी ब्रांड का प्योरीफायर खरीदे, वो आपको इतना एफिशिएंसी नहीं दे पाएगा जितना SHARP आपको, vestige SHARP आपको air purifier से एफिशिएंसी देता है। I hope मैं आपको ये कॉन्सेप्ट मैं समझा पाया। ये बहुत बहुत एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आपने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया, आप ये समझ लीजिए कि आपका बिजनेस जो है मल्टीप्लाई करेगा। तो आपने अभी देखा कि हमने एक अलग सा बिजनेस अपॉर्चुनिटी की बात करी। हमने ये बात किया कि अलग-अलग लोगों को हम कैसे, हम अलग-अलग तरीके से तरीके हम अलग-अलग बिजनेस में किस तरीके से हम अपने प्योरीफायर को प्योरीफायर से उन लोगों को मदद कर सकते हैं। क्या मैं आपको समझा पाया कि अलग-अलग बिजनेस के लोगों को air purifier से हम कैसे मदद कर सकते हैं? आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय जो कि अभी तक हमने डिस्कस किया कि अलग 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 लोगों को, अलग अलग बिजनेसेस को हम किस तरीके से प्यूरिफाई प्यूरिफायर से मदद कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा एक एक कैटेगरी। अब हम दूसरे कैटेगरी में जाएंगे, डोमेस्टिक कैटेगरी में, और थोड़ा सा हमने टाइम थोड़ा ज्यादा लग गया है, बस अ, अगले पांच से सात मिनट के अंदर प्रेजेंटेशन को क्लोज करेंगे। ज्यादा कुछ आ, कहने के लिए अभी है नहीं, बहुत ऑलमोस्ट ज्यादा से ज्यादा टॉपिक हमने कवर कर ही लिया है। एक हमने अभी तक सेमी कॉमर्शियल सेगमेंट की बात करा था हमने, अब हम लोग डोमेस्टिक सेगमेंट की बात करेंगे। डोमेस्टिक सेगमेंट में हम बात करेंगे कि घर के अंदर प्योरीफायर किस तरीके से मदद कर सकता है और आ, किस तरीके सबसे ज्यादा जरूरी है, जैसे मैंने आपको प्रेजेंटेशन के शुरू में कहा था कि हम सक्सेस रेशियो कैसे बढ़ा सकते हैं, सक्सेस रेट कैसे बढ़ा सकते हैं, और नेगेटिव जो थॉट्स है लोगों में air purifier के बारे में, जो लोगों को नेगेटिव थॉट है, उस नेगेटिव थॉट को कैसे निकाल सकते हैं। आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय आप देख पा रहे हैं कि जो भी नेगेटिव थॉट्स लोगों में आते हैं प्योरीफायर को लेके, मतलब जैसे ही हम प्योरीफायर के बारे में बात करते हैं तो लोग लोगों के अंदर कई सारी नेगेटिव चीजें आती है कि घर में लगाएंगे, बाहर जाएंगे क्या करेंगे, हाँ हमारी इम्यूनिटी कमजोर हो जाएंगी, हमें अच्छी हवा की आदत पड़ जाएगी, हम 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 नहीं अफोर्ड कर सकते, इतना महंगा है, इतने में तो हम एसी लगा लेंगे। ऐसे हमारे शहर में तो साफ है, हमारे शहर में कोई एयर पोल्यूशन के नाम का कोई चीज है ही नहीं। तो ऐसे कई कई तरीके के हमारे ऑब्जेक्शन का सामना करना पड़ता है। आप लोग एग्री करेंगे कि हमें कई तरीके के ऑब्जेक्शंस का सामना करना पड़ता है जो आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। अब हम आपको एक ऐसा रास्ता बताते हैं, ऐसा टूल देते हैं आपको जिससे कि हम आ, सिर्फ हम सिर्फ एक रामबाण जिसे आप कह सकते हैं, एक ऐसा टूल जिससे आप सारे के सारे ऑब्जेक्शन को दो मिनट के अंदर निकाल सकते हैं। सिर्फ दो मिनट के अंदर एक नेगेटिव जो आदमी है, जो मैंने आपको बताया सक्सेस रेट बढ़ाना कैसे है, सक्सेस रेट आपका 50% कैसे करना है, उसका तरीका मैं आपको बताने वाला हूं कि आप ये कहिए कि ये मैटर नहीं करता कि आपको air purifier लेना है कि नहीं चाहिए लेना है, ये मैटर नहीं करता कि आप किस शहर की पॉल्यूशन लेवल क्या है, आप किस शहर में रहते हैं, आपके आसपास कितनी ग्रीनरी है, आपके घर में आ, लोगों की इम्यूनिटी कितनी स्ट्रांग है, ये मैटर नहीं करता। ये मैटर करता है कि इस समय आपके स्क्रीन के ऊपर जो सिम्टम्स दिख रहे हैं, जैसे साइनोसाइटिस है, थ्रोट इन्फेक्शन है, इन्फ्लुएंजा है, कोल्ड है, सर्दी जुकाम, ब्रोंकाइटिस, एस्थमा, अगर ये सिम्टम्स आपके घर में या आपके या आपके किसी फैमिली मेंबर्स को एक या दो बार से ज्यादा होता है। देखिए मैं एक या दो बार से ज्यादा क्यों बोल रहा हूं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि एक दो बार बीमार पड़ना तो नॉर्मल है, मतलब अगर जिस तरीके के लाइफस्टाइल है हमारी उस तरीके से एक से दो बार बीमार पड़ना is quite normal, natural है। लेकिन अगर हम लोग हमारे फैमिली मेंबर्स जो है एक दो बार से ज्यादा इन बीमारी का सामना करना पड़ता है तो हमें इसके बारे में चिंता करने की जरूरत है। प्लीज आप मेरे बातों का ध्यान दीजिएगा, हमें चिंता करने की जरूरत है। क्यों चिंता करने की जरूरत है? क्योंकि ये जो सिम्टम्स है अगर एक दो बार से ज्यादा है, इसका मतलब इसका मतलब ये सिम्टम्स जो है बढ़ते रहें। अगर हम इग्नोर करेंगे तो ये सिम्टम्स बढ़ेंगे और सिम्टम्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि ये जो सिम्टम्स है आपके स्क्रीन के ऊपर, ये ये कोई बीमारी नहीं है, ये है हमारे इम्यूनिटी के रेस्पॉन्स। मैं बहुत शॉर्ट में आपको कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूं कि हम लोग दिन में 11,000 लीटर हवा सांस के सांस लेते हैं। ग्यारह हजार, ग्यारह हजार लीटर हवा हमारे लंग्स के अंदर से गुजरते हैं रोज। इसका मतलब यह है कि हमारे पास दो तरीके की इम्यूनिटी है। एक इम्यूनिटी हमारे शरीर के अंदर जिसके बारे में हमें मालूम है, जो हमें अभी इस समय एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करके हमारी वायरल अटैक को रोकने में मदद करता है। दूसरा इम्यूनिटी बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम है कि 11,000 लीटर जो हवा हमा, हमारे शरीर के अंदर आता है, उसके अंदर जो इम्प्यूरिटीज आ सकती है, आने की संभावना है, उस इम्प्यूरिटीज को रोकने के लिए हमारे एक स्पेशल और एक्सक्लूसिव इम्यूनिटी सिस्टम है।
मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ज्यादातर लोग इस इम्यूनिटी सिस्टम के बारे में वाकिफ नहीं है, जानते नहीं है, पता नहीं है कि एक ऐसी इम्यूनिटी जो हवा के अंदर के इम्प्योरिटीज को रोकने में मदद करता है। और सबसे जरूरी चीज है इस केस में इन्फ्लेमेशन। आपके स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन का मतलब है ये normal airway, left hand side में आप देख सकते हैं नॉर्मल हेल्दी एयरवे जितना गैप होना चाहिए, और ये देख सकते हैं सिकुड़ गया है। सिकुड़ जाने का मतलब है इन्फ्लेमेशन, जैसे एयरवे इन्फ्लेमेशन। और ये जो, ये जितने भी सिम्टम्स यहाँ पे लिखे हुए हैं आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय, जितने भी सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे के सारे सिम्टम्स का मतलब है इन्फ्लेमेशन होता है। नाक बंद इन्फ्लेमेशन, गले में खराश inflammation, bronchitis inflammation, asthma inflammation, ठीक है ना। तो ये सिम्टम है। आप ये जितने भी सिम्टम्स आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं इस समय, ये हमारे रेस्पिरेटरी सिम्टम के वार्निंग है। रेस्पिरेटरी जो इम्यूनिटी रिस्पॉन्स है उसका वार्निंग है। ये वार्निंग का मतलब है वो सिग्नल देना चाह रहा है, वो बताना चाह रहे हैं कि कुछ दिक्कत है, हमें ध्यान रखना चाहिए। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं यहाँ पे, बहुत जरूरी बात कि आ, हाँ, एक छोटा सा बच्चा जब पैदा होता है, बच्चा जब पैदा होता है, आपको मालूम है कि उनके हर एक ऑर्गन सेंसिटिव होता है बच्चों के, हर एक ऑर्गन, लंग भी एक ऑर्गन है, लंग्स, हार्ट, किडनी, लिवर, हर एक चीज सेंसिटिव होता है। और ये भी कहा जाता है कि बच्चे का जो इम्यूनिटी सिस्टम है, बच्चे का जो ऑर्गन्स है, उसको डेवलप करने में लगभग आठ से नौ साल लग जाते हैं। आप सोचिए, जिस सेकंड एक बच्चा पैदा होता है, उस सेकंड से लेके हर रोज ग्यारह हजार लीटर पोल्यूटेड हवा बच्चों के लंग्स के अंदर झटका लगा देता है, एक बहुत ज्यादा प्रेशर क्रिएट करता है। ग्यारह हजार लीटर पोल्यूटेड एयर पहले सेकंड से लेके हर रोज बच्चों के लंग्स को झटका देता है और इम्यूनिटी सिस्टम को उसे रोकने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ता है, इसीलिए बच्चे बार-बार बीमार पड़ते हैं। अब आपको मालूम चला कि बच्चे बार-बार बीमार क्यों पड़ते हैं, और हम डॉक्टर्स का सहारा लेते हैं, डॉक्टर्स एंटीबायोटिक देते हैं जिससे टेम्पररी रिलीफ तो मिलता है, लेकिन लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट होते हैं। तो हमारे पास क्या चॉइस है? हमारे पास दो चॉइस है। एक, हम इग्नोर करते रहें, अगर इग्नोर करते रहेंगे तो ये सिम्टम्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ती रहेगी, खास करके बच्चों के केस में। दूसरा, दूसरा तरीका यह है कि हम प्रिवेंशन ले। प्रिवेंशन किस तरीके का ले सकते हैं? प्रिवेंशन भी बहुत सिंपल है। प्रिवेंशन का मतलब यह है कि मान लीजिए कि हम किसी गंदे नाली के पास से गुजरते हैं, आ, सुशांत जी और संजीव जी, थोड़ा सा टाइम खिंच खिंच जा रहा है, तो I suppose कोई दिक्कत नहीं है, पांच से सात मिनट का समय और चाहिए प्लीज।
आराम से आराम से समय लीजिए सर, हम हम आराम से समझना चाहते हैं, तो कितना समय ले सकते No problem.
ठीक है, पांच से सात मिनट का प्लीज, पांच से सात। तो अब मैं आपको बताता हूं कि हमारे पास दो चॉइस है।
Yes sir, yes.
एक, हम इग्नोर करते रहें और ये सिम्टम्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ती रहेगी, खास करके बच्चों के केस में, खास करके उन लोगों के केस में जिनको फ्रीक्वेंटली रेस्पिरेटरी सिम्टम्स आते हैं। जो सिम्टम्स मैंने आपको बताया उनकी फ्रीक्वेंसी जिस केस, जिनके केस में ज्यादा है, और छोटे बच्चे, खास करके मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं, अगर आप इग्नोर करेंगे तो ये और ज्यादा खराब होता जाएगा। तो हमारे पास चॉइस क्या है? ग्यारह हजार लीटर हवा हम चौबीस घंटे में लेते हैं, अलग-अलग जगह रह के हम सांस लेते हैं, तो हम गले में air purifier लटका के तो घूम नहीं सकते, पॉसिबल नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं जिससे air purifier का मैं कॉन्सेप्ट आपको समझा पाऊंगा। हम किसी गंदे नाले के पास से गुजरते हैं तो हम नाक में रुमाल डालते हैं ना, ये आपको सबको पता है। हम किसी टॉयलेट में जाते हैं, पब्लिक टॉयलेट में जाते हैं, रेलवे स्टेशन में हो या सड़क किनारे हो, तो हम नाक में रुमाल डालते हैं या तो सांसों को रोकने की कोशिश करते हैं, हल्की करने की कोशिश करते हैं। हम ये क्यों करते हैं? हम ये इसलिए करते हैं ताकि हमें पता है कि गंदे नाली के अंदर, गंदे नाली के पास से जब गुजरेंगे वहां पे जर्म्स है, इन्फेक्शन है। हम पब्लिक टॉयलेट में जाके सांस को हल्की करते हैं, इससे हमें पता है कि उसमें जर्म्स है, स्मेल है, बदबू है। तो हम इसीलिए कोशिश क्या करते हैं, हम जीरो नहीं कर सकते ना, हम सांस को पूरे तरीके से रोक नहीं सकते, लेकिन हम सांसों को हल्की करके हम इंप्योरिटीज की मात्रा रिड्यूस करते हैं, मतलब जहर की मात्रा रिड्यूस कर सकते हैं। आप मान लीजिए किसी गंदे नाले के पास से गुजरते हैं, तीस सेकंड लगता है आपको गंदे नाले के पास से गुजरने में। उस तीस सेकंड के दौरान आप सांसों को हल्की करके आप गंदगी को कम कर रहे हैं। यह है कॉन्सेप्ट air purifier का। ठीक उसी तरीके से चौबीस घंटे हम air purifier गले में लटका के घूम नहीं सकते, ना कि हम सांस को रोक के गंदे नाली को पार कर सकते हैं। लेकिन हम अपने बेडरूम में या लिविंग रूम में air purifier लगा के हम ओवरऑल इंप्योरिटीज की लेवल को रिड्यूस कर सकते हैं। मतलब मान लीजिए, एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं, इसको लिटरली मत लीजिए। मान लीजिए कि दस सिगरेट जितना नुकसान होता है, अगर आप ग्यारह हजार लीटर के साथ दस सिगरेट जितना इंप्योरिटीज हमारे शरीर के अंदर आता है, तो air purifier को बेडरूम में लगा के या ड्राइंग रूम में लगा के आप दस सिगरेट को अगर पांच सिगरेट तक रिड्यूस कर पाए, खास करके जिस समय हमारी शरीर रेस्ट कर रही है, रात को जब हम सो रहे हैं हमारी बॉडी रेस्ट कर रही है, लेकिन क्या हमारी इम्यूनिटी सिस्टम रेस्ट करती है उस समय? नहीं, चूंकि जिस समय हमारी बॉडी रेस्ट कर रही है उस समय बेडरूम के अंदर एयर कंडीशन, खास करके बेडरूम के अंदर जितनी भी इंप्योरिटीज है वो हमारे शरीर के अंदर जाते हैं।
और जिस केस में क्या होता है कि हमें ये जो सिम्टम्स है, सिम्टम्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। तो I hope मैं आपको समझा पाया कॉन्सेप्ट कि पहला कॉन्सेप्ट ये था कि ऑब्जेक्शंस को कैसे हैंडल करेंगे, है ना। रेजिस्टेंस, जो air purifier के बारे में जो रेजिस्टेंस है उस चीज को कैसे हैंडल करेंगे कि अगर हमारे घर में सिम्टम्स है, हाँ, ये जो सिम्टम्स के बारे में मैंने आपको बताया था, ये अगर सिम्टम्स है तो आपके पास दो चॉइस है, या तो आप इसे इग्नोर करते रहे या तो हम इससे रिड्यूस करें, है ना। इग्नोर करेंगे तो इस ये हमारे बढ़ते रहेंगे, और अगर हम रिड्यूस करना चाहते हैं तो प्यूरिफायर अपने बेडरूम में लगा के हम इसे रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट के बाद अब हम चलते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे। ये भी एक और रीजन है लोगों के air purifier ना परचेज करने के। लोग जो air purifier के बारे में रिफ्यूज कर देते हैं, ये भी एक और रीजन है आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय कि हमें air purifier लगाने के बाद हमें समझ में नहीं आता कि air purifier कर क्या रहा है, air purifier के क्या फायदे हो रहे हैं, हमें समझ में नहीं आता। तो हमने क्या किया, ये आपके स्क्रीन के ऊपर चार फायदे जो आपको air purifier लगाने के बाद मिल सकता है आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय आप देख सकते हैं। सबसे पहला, हमने एस्थमा एलर्जी के बारे में बात किया था। जो लोग एस्थमा एलर्जी के लिए दवाई लेते हैं, हाँ, हम आपको ये ऑन रिकॉर्ड ये बताते हैं कि जो, जो जिनके एस्थमा एलर्जी के लिए दवाई लेते हैं और air purifier लगाने से सात से दस दिन के अंदर एस्थमा एलर्जी के मेडिकेशन 50% तक रिड्यूस हो सकता है। एस्थमा एलर्जी के मेडिकेशन 50% मतलब सात से दस दिन के अंदर अगर आप पफ ले रहे हैं या इनहेलर लेते हैं या नेबुलाइजर लेते हैं तो सात से दस दिन के अंदर एस्थमा के मेडिकेशन फिफ्टी परसेंट तक रिड्यूस हो सकता है। आप सोचेंगे कि हम इतने दावे के साथ इसको क्यों कह पा रहे हैं इतना, हमारे पास ऐसी खास बात क्या है कि हमारे प्योरीफायर में जो इतने हम कमिटमेंट के साथ आपको कह सकते हैं कि हाँ ये पॉसिबल है। आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय आप देख सकते हैं कि एलर्जी यूके, एलर्जी यूके का, एलर्जी यूके एक बहुत जाना माना ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है दुनिया भर का, जो नेचुरल प्रोडक्ट्स पे रिसर्च करते हैं जो एस्थमा एलर्जी को रिड्यूस कर सकते हैं। और दुनिया भर के सारे जितने भी डॉक्टर्स हैं उनको एलर्जी यूके के बारे में मालूम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे प्रोडक्ट को टेस्ट करके naturally without side effects seal of approval certificate दिया गया है। आपके स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं seal of approval certificate. Seal of approval certificate का मतलब यह है कि ये प्रोडक्ट जो है सबसे ज्यादा कार्यकर है, एस्थमा एलर्जी को रिड्यूस करने में सबसे ज्यादा मददगार है, ठीक है। और अभी आपके स्क्रीन के ऊपर दोबारा से ये जो बेनिफिट्स में हम आ गए, और ये मैंने आपको बताया कि 50 परसेंट तक आप, आप I hope आपको मैं प्रूफ दे पाया। दूसरा दूसरा बेनिफिट और चौथा बेनिफिट को मैं कंबाइन करके बताता हूं आपको। खास करके ये चीज जो है बहुत ज्यादा कॉमन हो गया आज की डेट में। कॉमन इसलिए हो गया है कि किसी भी व्यक्ति जो है, किस कोई भी जो है एयर कंडीशन रूम में ज्यादातर रहते हैं और एयर कंडीशन रूम में सो के उठते हैं, तो एक बहुत कॉमन सिम्टम हो गया, सुबह उठते ही छींक आती है। आप अगर 10 लोगों से सवाल पूछेंगे कि क्या सर आपके या आपके किसी फैमिली मेंबर्स को सुबह उठने के बाद सर में भारीपन, नाक बंद या गले में खराश की शिकायत होती है, तो 10 में से 4 या 5 लोग कहेंगे कि हाँ होती है। और आ, ये जो प्रिलिमिनरी सिम्टम है, रेस्पिरेटरी सिम्टम है, इसको आप 2 से लेके 4 दिन के अंदर रिड्यूस कर सकते हैं। मतलब अगर आपको सुबह उठ के छींक आती है या सर में भारीपन होता है या ब्रीदिंग डिस्कम्फर्ट होता है, भारीपन महसूस होता है, नाक बंद होता है, तो ये पॉइंट नंबर 2 और पॉइंट नंबर 4 को कंबाइन करके मैं बता रहा हूं कि 2 से 4 दिन के अंदर आपको बेनिफिट मिलेगा, आपको पता लगेगा कि हाँ फायदा हो रहा है। तीसरे पॉइंट जो बच्चों के बारे में ऑलरेडी मैं बात कर चुका हूं, आपको मालूम है कि जब बच्चे हमारे घर में आते हैं हमें बड़ी खुशी होती है, हम बच्चों के लिए हर एक चीज खरीद के लाते हैं, साबुन, तेल, शैम्पू, पाउडर, कपड़े, बेड, हर एक चीज। लेकिन आप एक चीज ध्यान रखिए जो सबसे ज्यादा वाइटल है, सबसे सबसे ज्यादा अहम है, ग्यारह हजार लीटर हवा जो हमारे बच्चों के शरीर के अंदर हर रोज जाते हैं, हर रोज ग्यारह हजार लीटर, उसके लिए हम इग्नोरेंट हैं, उसके लिए हम उतना ध्यान नहीं देते, जिसके कारण बच्चों को बहुत ज्यादा इन्फेक्शंस का सामना करना पड़ता है और इम्यूनिटी कॉम्प्रोमाइज होती है, इम्यूनिटी को ज्यादा मेहनत करना पड़ता है। आपको याद होगा जो मैंने शुरू में कहा आपको कि 8 से 9 साल तक बच्चों के ऑर्गन्स डेवलप होते हैं और उस समय अगर इम्प्योरिटीज का झटका पड़ा तो ऑब्वियसली इम्यूनिटी को भी झटका पड़ेगा, इम्यूनिटी को कम मेहनत ज्यादा करना पड़ेगा, तो ये ऑर्गन्स धीरे धीरे जो है ऑर्गन्स भी इफेक्टिव, पूरी तरीके से इफेक्टिव नहीं होंगे, ऑर्गन्स की कैपेसिटी रिड्यूस होने लगेगी। ठीक है, तो ये था हमारा जो है मोरलेस। मैं प्रेजेंटेशन के एंड तक आ गया हूं। अभी बहुत शॉर्ट में मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक सेगमेंट आपको सेमी कॉमर्शियल का बताया, एक सेगमेंट मैं यहाँ पे भी आपको बता रहा हूं कि जो जिन लोगों को एस्थमा है उनको फायदा हो सकता है। पेट ओनर्स, पेट ओनर्स के लिए खास करके मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि एक हमारे पास स्पेशल सर्टिफिकेट है जो सिर्फ पेट्स से रिलेटेड है। वैसे तो हम आपको मालूम है कि हमारे पास 132 सर्टिफिकेट्स अवेलेबल है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं आपके स्क्रीन के ऊपर प्लाज्मा क्लस्टर को एनिमल हॉस्पिटल में बैक्टीरिया स्मेल और वायरस को निकालने में आ, मदद करता है, इसका टेस्ट किया गया है। तो अब अगर एनिमल हॉस्पिटल में पेट्स पेट्स स्मेल और पेट इन्फेक्शन को रिड्यूस कर सकता है हमारा प्योरीफायर। तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि घर पेट जो घर के अंदर होते हैं उनको तो मदद मिल ही सकता है। बच्चों के बारे में, न्यूबॉर्न बेबीज के बारे में ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, हॉस्पिटल्स के बारे में ऑलरेडी मैं दूसरे सेगमेंट में बात कर चुका हूँ। ये वो कैटेगरी है जिनको सुबह उठ के मॉर्निंग सिकनेस होती है, जैसे सर में भारीपन, नाक बंद, उस तरीके उन उन लोगों को फायदा मिल सकता है। जिनके घर में सेकेंड हैंड स्मोकर्स है और बच्चे बुजुर्ग हैं, वहां पे सेकेंड हैंड स्मोकिंग को रिड्यूस कर सकते हैं। और सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि हेल्दी पीपल, आपके अगर दिक्कत नहीं है, हमारे में अगर दिक्कत नहीं भी है किसी को, तो वो भी as a prevention as a prevention हम अपने इम्यूनिटी को स्ट्रेंथन करने के लिए air purifier का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, ये रहा हमारा मेन पॉइंट। अब मैं आपको एकदम शॉर्ट में हमारे प्रोडक्ट के तीन बेनिफिट के बारे में बताऊंगा। जो एक बेनिफिट ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, आपको ध्यान होगा शुरू में मैंने आपको 20 डिग्री एयर फ्लो के बारे में बताया था कि फिल्ट्रेशन सिस्टम का होना जरूरी नहीं है, एक यूनिक एयर फ्लो और सक्शन जिसके कारण पूरे कमरे में आपको बेहतर इफेक्टिवनेस मिलता है, जो सबसे बेहतरीन, मतलब वो हमारे लिए रामबाण है, उससे आप बाकी कंपटीशन को चुटकी में मिटा सकते हैं। दूसरा बेनिफिट जो हम देते हैं वो ये है कि हम ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज को निकालते हैं। कारण क्या है, हमारे पास एक बेहतरीन प्लाज्मा क्लस्टर टेक्नोलॉजी है। प्लाज्मा क्लस्टर टेक्नोलॉजी के ऐड होने से आप देख सकते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज को हम निकाल सकते हैं, और ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज को अगर निकालेंगे, बेहतर तरीके से निकालेंगे, तो बेडरूम की एयर को आप ज्यादा तरीके से प्योरीफाई कर सकते हैं। मान लीजिए कंपटीशन के केस में ना आपकी प्रॉपर एयर फ्लो है, ना आपके प्रॉपर एफिशिएंसी है, तो सस्ते में भी आप खरीदेंगे तो भी आपको क्या फायदा, चूंकि वो बेनिफिट तो आपको मिलता नहीं है। लेकिन sharp vestige आपको एक ऐसा बेनिफिट देता है जो ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज को भी निकालता है और आ, बेहतर तरीके से निकालता है, इफेक्टिव तरीके से निकालता है। और इसका ये प्रूफ है कि हमारे पास 32 लैब्स के सर्टिफिकेट है। ये इस समय आपके स्क्रीन के ऊपर जो मैंने आपको दिखाया था कि 32 लैब्स के हमारे पास सर्टिफिकेट है। आ, ये हमारा आ, दूसरा बेनिफिट है कि हम ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज को निकाल सकते हैं। और आ, आपको हमने ये भी दिखाया एक पीडीएफ जो मैं अभी दोबारा आपको दिखाता हूं, आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय अभी आने वाला है। ये देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर ये है, आप देख सकते हैं कि ये 128 पेज का डॉक्यूमेंट है और पहला जो पेज है इसमें 32 ऑर्गेनाइजेशंस के लिस्ट है जहां से हमने प्यूरिफायर का सर्टिफिकेट लिया हुआ है। और 128 पेज का ये पूरा document, full set of 32 certificates आपको ये मिल सकता है। मैं सुशांत जी को और संजीव जी को मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो आज का प्रेजेंटेशन है, जो जितना भी मैंने प्रेजेंटेशन में जो जो इंफॉर्मेशन दिया है और जो वीडियोस मैंने आपको दिखाया है वो सारे के सारे, इसके अलावा कुछ वीडियोस मैं दिखा नहीं पाया, वो वीडियोस भी मैं भेज दूंगा कि हमारे प्रोडक्ट बाकी ब्रांड से बेटर कैसे हैं। तो I hope uh, मैं आपको समझा पाया हूँ हमारे प्रोडक्ट के बेनिफिट्स। और ये भी बताना चाहता हूँ कि जो हमारा प्लाज्मा क्लस्टर टेक्नोलॉजी है वो नेचुरल है और वो एक अलग और बेहतर तरीके से हमें प्यूरिफिकेशन देता है। तो सुशांत जी, मेरा प्रेजेंटेशन अभी एंड हुआ है, तो आप आ, अभी अब हम क्वेश्चंस ले सकते
Okay thank you thank you sir. आज बहुत से नई चीज हमें पता चला। एक्चुअली ये चीजें पता नहीं था। सबसे पहले जो आपने बताया कि आप कोरोना से प्रोटेक्शन कैसे, एक्चुअली ये अभी सबसे जरूरी है क्योंकि लोग डरे हुए हैं और लोगों को सही रास्ता दिखाना, उनको प्रोटेक्शन देना, ये बहुत जरूरी था।
हैं। ये
ये चीज जो कि अक्सर हम बोल तो रहे थे कि कोरोना से बचाव के लिए ये sharp एयर काम करता है, लेकिन सवाल आता था कैसे काम करता है, तो उसको क्या हम टेक्नोलॉजिकली टेक्निकली समझा नहीं पा रहे। तो ये चीज आपने बता दी, तो ये बहुत ही अच्छा हुआ। और आ, मैं सारे व्यूअर को बताना चाहता हूँ आज की पूरी ट्रेनिंग की रिकॉर्डेड वीडियो, इसके साथ साथ अभी आ, शुभेंदु जी आपको जो डॉक्यूमेंट के बारे में बता रहे थे उसकी सारे सर्टिफिकेशन, ये सब कुछ आपको कल सुबह तक हमारी वेबसाइट team dreamality dot in या फिर हमारे मोबाइल ऐप के ऊपर उपलब्ध हो जाएगा। वहां से आप देख भी सकते हैं और वहां से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। कल सुबह तक वो सारा हो जाएगा। अब हम चलते हैं सवाल जवाब के ऊपर। तो वैसे मुझे पता है बहुत से सवाल होगा, सब तो नहीं ले पाएंगे, लेकिन कुछ सवाल को हम जरूर लेंगे। तो आप में से जो भी कुछ सवाल पूछना चाहते हैं, एक मिनट, अभी मैंने सारे हैंड रेज को डाउन कर लिया है, जो भी सवाल पूछना चाहते हैं आप हैंड रेज कर लीजिए। ओके, चलिए एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले mister Abhishek Kumar Singh
Good morning sir and good morning to all of you. Sir आज का ट्रेनिंग काफी शानदार था एंड बहुत कुछ सर सीखने को मिला सर। एंड सबसे पहले सर सर ने जो uh, एक चीज बताया वो काफी अच्छा लगा कि आपको आज जो ट्रेनिंग आप ले रहे हैं वो सेलिंग मेंटालिटी से नहीं लेना है, बल्कि आपको इस मेंटालिटी से लेना है कि आप किसी को क्या बेनिफिट दे सकते हैं। सर हम लोग अभी जानते हैं कि हम लोग अभी लॉकडाउन में घर में हैं एंड हम लोग सर इस प्रोडक्ट को शेयर करते हैं तो सोशल मीडिया या फिर व्हाट्सएप या कॉल पे शेयर कर सकते हैं। तो सर मैं ज्यादातर मतलब कि ये ऑब्जर्व किया हूँ कि सर जब भी आपके पास कोई प्रोडक्ट फिजिकली मौजूद होता है तो आप उन्हें लाइव डेमोन्स्ट्रेशन करके जब तक नहीं दिखाते तब तक वो उन पर बिलीव या ट्रस्ट नहीं करते।
जी।
तो सर इस बैरियर को डिजिटली मतलब कैसे रिमूव किया जा सकता है कि अगर हम किसी को शेयर भी करते हैं कॉल पे या व्हाट्सएप पे या सोशल मीडिया पे या फेसबुक पे, तो सर ज्यादा रीच नहीं हो पाता, लोग देखते तो हैं लेकिन सर उनके मन में सवाल वगैरह क्वेश्चंस वगैरह कुछ होते नहीं है। तो इसको इफेक्टिव कैसे किया जा सकता है सर? ये एक छोटा सा मेरा सवाल था।
हाँ, अभिषेक जी बहुत ही बेहतर सवाल।
अभिषेक जी thank
जी Majumdar ji.
Thank you. Abhishek ji, एक चीज हमें ध्यान रखना है कि स्टेप्स, स्टेप्स क्या लेंगे, हमारे प्रेजेंटेशन का स्टेप्स क्या होगा। First step, need generation, curiosity generation, objection handling. हमने क्या किया था, हमने सबसे पहले जो नेगेटिविटी है उसे खत्म करके नीड क्रिएट करना है। This is step number one. Step number two, आपने नीड क्रिएट किया, नेगेटिविटी को खत्म किया, ऑब्जेक्शन को हैंडल किया। इसके बाद सेकंड स्टेप है कि प्यूरिफायर कैसे मदद करता है, है ना। ये, ये भी लोगों के मन में डाउट होता है कि प्यूरिफायर घर पे तो लगा लेंगे, बाहर जाएँगे क्या करेंगे, तो ये समझाना बहुत जरूरी है। Steps, second step. Third step यह है कि हमारा प्यूरिफायर बेटर क्यों है, हमारे में ऐसी खास बात क्या है, आपको क्या बेनिफिट मिल सकता है, ठीक है ना। तो आपको याद होगा मैंने चार बेनिफिट्स के बारे में बात किया था, जो आपके स्क्रीन के ऊपर अभी आप देख सकते हैं। ये चार बेनिफिट के बारे में बताया था। ये है फाइनल पॉइंट। इसके बाद मैं कुछ आपको वीडियोस भेजूंगा। आज लिमिट, टाइम लिमिटेशन के कारण नहीं दिखा पाए, तो कुछ डेमो वीडियोस भेजूंगा, but step by step, first second third fourth. I hope मैं समझा पाया।
जी thank you. Okay, अभी आगे चलते हैं mister Ajay Kumar.
Good morning sir.
Good morning, good morning.
Sir मेरा क्वेश्चन है इंडोर स्पेस और आउटडोर स्पेस को थोड़ा अ, ये क्लियर करें सर, ठीक से नहीं क्लियर हुआ।
किस तरीके का इंडोर और आउटडोर स्पेस?
ये आपने बोले ना सर घर के अंदर और बाहर में कैसे इस, ये काम कर, अम, इसके बारे में थोड़ा हमको क्लियर कीजिए सर।
आप ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन की बात कर रहे हैं?
जी जी जी।
अच्छा, देखिए मैंने आपको ये बताया था ना कि ड्रॉपलेट्स का जो खतरा है, आपको ड्रॉपलेट्स समझ में आया? ड्रॉपलेट्स क्या होता है?
जी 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 सर।
ड्रॉपलेट समझ में आया? तो आपको ये भी समझ में आया कि हम लोग मास्क क्यों पहनते हैं, हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग क्यों रखते हैं, ये समझ में आया?
जी सर। जी।
अब, अब आपके पास दो चॉइस है, एक आउटडोर एक इंडोर। आउटडोर का मतलब खुले आसमान के नीचे।
जी।
खुले आसमान के नीचे अगर ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन को रोकना है तो आपके लिए मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग काफी है, क्योंकि वहां पे एक नेचुरल एयर करंट होता है, हवा की एक नेचुरल मूवमेंट होती है, ठीक है ना। लेकिन अगर आप इंडोर की बात करेंगे, घर के अंदर की बात करेंगे, या जो मैंने आपको कैटेगरीज बताए, जो डॉक्टर्स है, जो एडवोकेट्स है, जो हॉस्पिटल्स है, जो जिम है, सलोन है, वहां पे लोगों का जहां आना जाना है, वहां पे सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स को निकालने के लिए air purifier के अलावा और कोई तरीका नहीं है। क्योंकि suspended invisible respiratory droplet, suspended का मतलब क्या है, एसी कमरे के अंदर ये जो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स है और उसके साथ इंफेक्शन, वो हवा के अंदर रह जाएंगे काफी देर तक। मैं समझा पाया आपको?
जी सर।
ठीक है, अब, अब क्लियर है ना बिल्कुल?
जी sir ji sir okay thank you sir.
Okay thank you.
ठीक, thank you.
आप चलते हैं mister Arnab Rai Chaudhary. Mister Arnab Rai Chaudhary.
Hello hello sir, good morning.
Good morning.
Sir मेरा न, एक सवाल है। अ, सब म- मैं, मैं जब अ, किसी को बताऊँ इसके बारे में तो सभी लोगों का तो एसी है ऐसा तो नहीं हो सकता है। सीलिंग फैन और फैन यूज करते हैं। तो गर्मी के मौसम में तो सर रात में जब अ, लोग सोते हैं तो अ, खिड़की या दरवाजे खु- खुले रख के ही फैन चला के सोते हैं।
हम्म।
तो air purifier की ऐसी कंडीशन में म, काम करता है जब खिड़की खुला रखता है, न, ना कि एयर के प्यूरीफायर चलने के वक्त खिड़की या दरवाजे बंद होना जरूरी है। और एक है सर, ए- मैं बता देता हूँ दोनों।
ये ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। मैं ये बताना चाहता हूं कि प्योरीफायर दो कंडीशन में आपको बेहतर रिजल्ट देगा। कंडीशन नंबर वन, अगर एसी है तो आपको हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी मिलेगी। अगर आपका नॉन एसी है, कमरा नॉन एसी है और दरवाजे और खिड़की दोनों अगर खुला है तो प्योरीफायर काम नहीं करेगा। अगर दरवाजा खुला है और खिड़की बंद है तो प्योरीफायर को दरवाजे के पास रखिए। अगर खिड़की खुला है और दरवाजा, सॉरी खिड़की बंद है और दरवाजा खुला है तो प्योरीफायर को खिड़की के पास रखिए। उस केस में 85% एफिशिएंसी मिलेगी आपको। मैं समझा पाया? ये बिल्कुल सही है क्या सबके पास, सबके घर में एसी नहीं है और लेकिन सबके घर में कुछ ना कुछ रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है।
जी सर सर।
तो जैसे, जैसे हमारे घर में भी हम एसी जो है चार पांच महीना चलाते हैं, पांच, पांच महीना, बाकी समय दरवाजा या खिड़की दर, खास करके दरवाजा खिड़की बंद रहता है और दरवाजा खुला रहता है।
हाँ। हम्म सर।
उस केस में खिड़की के पास लगा के हम यूज करते हैं।
सर तो हाँ सर सर मुझे और एक बात बता, बोलना है सर कि अभी जो कंडीशन चल रहा है हमारे देश में तो उसमें तो हम ये डेमोन्स्ट्रेट कर, करने के लिए कि ऑफिस घर में ज़्यादा जा नहीं सकते।
ये I hope मैं आपको समझा पाया। हाँ। जा, जा नहीं पाया हाँ।
तो ये डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए कि सर आप जो आप हमें जो समझाया वो air purifier कैसे काम करता है उसका कोई वीडियो माने जस्ट वो कैसे करता है और वो कैसे होता है ये वीडियो तैयार करके हम क्या कर सकते हैं ऐसे कोई वीडियो मिल सकता है क्या सर?
हाँ। हाँ बिल्कुल। मैंने आपको कहा ना कि मैंने आपको सिर्फ़ एक ही वीडियो दिखाया आज। सिर्फ़ ये ये वाला वीडियो दिखाया था आपको सिर्फ़ ये वाला वीडियो है ना?
अच्छा सर। हाँ सर हाँ सर।
आपके स्क्रीन जो है। लेकिन इसके साथ कई और वीडियोस है चार और पाँच और वीडियोस है जो मैं भेज दूँगा आपको। आप देख सकते हैं उसको।
ठीक है sir thank you sir thank you sir.
uh, मैं आपको <clears throat> सबको बताना चाहता हूँ ये सारे वीडियो आज आ, कल सुबह तक आप सबको मिल जाएगा। आपके व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से हमारे वेबसाइट के ऊपर भी और आपको यूट्यूब चैनल को ताकि उसको आप दूसरों को शेयर कर पाए दिखा पाए क्योंकि आज के समय हम किसी पास नहीं जा सकते तो हम एक एक करके उसको वीडियो भेज सकते डेमो का वो डेमो का वीडियो देख उसको समझ में आएगा फिर
Thank you sir. हाँ सर।
बट आप ध्यान रखिएगा जैसे अभिषेक जी का क्वेश्चन था step by step step by step follow करिए।
और एक और एक करके।
आप आप पहले ही वीडियो भेज देंगे सारे तो आप पहले स्टेप बाय स्टेप जो अभिषेक जी ने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा था।
नहीं सर नहीं।
स्टेप्स ध्यान रखिएगा स्टेप्स को जंप मत करिए।
ठीक।
आपको अगर सक्सेस रेशियो बढ़ाना है तो स्टेप्स को फॉलो करिए।
हाँ ठीक है सर। ठीक है sir okay sir thank you sir.
Okay thank you mister Ajay Kumar Pal.
Good morning sir good morning everyone
Good morning good morning sir good morning Ajay.
hello हाँ sir पहले तो thank you very much sir बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इजी टू अंडरस्टैंड सेशन था ये। एक लेमैन को भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाए इस तरीके का था। सर मेरा तो एक दो सवाल है आपसे। पहले तो ये जो आपने बताया ना, जिसे मैंने शॉर्ट कर लिया है sir D suspended invisible respiratory droplets का जो लाइफ टाइम है, जो वो कितने देर तक हवा में रहता है, वो थोड़ा आप बता पाएँगे तो अच्छा ये डब्ल्यू एच ओ ने कुछ बताया है इसके बारे में। सवाल नंबर एक ये है।
ये डिपेंड करता है रूम के टाइप के ऊपर रूम के साइज़ के ऊपर।
हम्म।
बट रहता है काफ़ी देर तक रहता है।
मतलब हम कंसीडर कर सकते हैं जैसे हम दस से आठ से दस घंटा अगर हम घर में रहते हैं रूम में तो उतनी देर तक वो एक्टिव रहता है वो वायरस?
हाँ हाँ बिल्कुल। आप देखिए ना ग्यारह हज़ार लीटर एयर हम लोग पर डे लेते हैं पर डे।
जी।
इसका मतलब हर सत्रह सेकंड 400 मिलीलीटर इनहेलेशन करते हैं।
Right.
Every 17 second 400 millilitre of air enters our lungs. तो अगर आप कमरे के अंदर अगर, अगर दो मिनट भी रहेंगे तो भी ये शरीर के अंदर जाने की पॉसिबिलिटी हो सकती है।
Yes. एब्सोल्युटली राइट सर. और एक छोटा सा क्वेश्चन और है सर।
तो हम्म
What is PM two point five?
PM 2.5 जो है एक आउटडोर इम्प्योरिटी है जिसकी साइज 0.3 माइक्रोन तक की है। मैंने आपको आ, आप मैं दिखाता हूँ हमारे जो हेपा फिल्टर के बारे में मैंने जब बताया था आपको, ये देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय आप देख सकते हैं, ये हमारा जो हेपा फिल्टर है पीएम 2.5 पार्टिकल्स को एब्जॉर्ब करता है।
Ji sir.
पीएम 2.5 का मतलब कोई भी आउटडोर पोल्यूटेंट, कोई भी पार्टिकल जिसका साइज 2.5 माइक्रोन से लेके 0.3 माइक्रोन तक के है। आपने आपने देखा 10 माइक्रोन मैंने आपको बताया था, 10 माइक्रोन हमारे बाल जो है 60 टू 70 माइक्रोन का होता है, एक बाल, वन हेयर।
Ji ji sir.
और पीएम 2.5 जो है लगभग लगभग 100-200 गुना छोटा होता है एक बाल से, ठीक है ना।
Okay
वो और वो हमारे लिए बहुत डेंजरस होता है because without resistance वो हमारे शरीर के अंदर जा सकता है। ये जो सस्पेंडेड रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स की बात कर रहा हूं मैं, ये भी उसी साइज के होते हैं, उसी रेंज में होते हैं। मैं आपको समझा पाया?
okay ji sir, ji sir, ji sir. Okay okay, thank you sir, thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Mister Himanshu Behera.
Good morning sir, good morning everyone. Sir मेरा सवाल मजुमदार सर जी सर जी से है कि सर हमारा जो air purifier का जो तीन मोड है, जैसे कि हमारा हेज मोड है और uh, दूसरा मोड वाला है और उसका तीसरा बात रिसेट है। सर जो हेज मोड के बारे में और मोड के बारे में ठीक है दिक्कत हो रही है कि कैसे हम ऑपरेट कर सकें और सीलिंग से कितना नीचे हम air purifier का रख सके जिससे कि बेहतर air purifier हो सके रूम के अंदर।
Very good, another very good question. मैं एक छोटा सा आपको दिखाना चाहता हूँ। बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने। ये देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर इस समय आप देख सकते हैं प्योरीफायर के दो हिस्से होते हैं, एक होता है बैक साइड, एक होता है फ्रंट साइड। जो बैक साइड है उस तरफ फिल्टर है, वो बैक साइड जो है दीवार के साथ रहेगा, मतलब आप मान लीजिए दीवार से लगभग एक फीट का गैप आपको रखना पड़ेगा। जो फिल्टर वाला साइड है, फिल्टर वाला साइड वॉल की तरफ होगा और वॉल से लगभग एक फीट दूर होगा। मेरा रिकमेंडेशन ये होगा कि आप इसको फ्लोर पे लगाइए, क्योंकि आजकल हमारे जो सीलिंग हाइट है वो काफी कम हो चुका है, मतलब 9-10 फीट हो, हो गया है सीलिंग हाइट।
जी
तो फ्लोर पे रखेंगे तो एक बेटर एयर सर्कुलेशन होगा। आपको याद है सर्कुलेशन दिखाया था, एयर सर्कुलेशन। और ये ये जो फ्रंट साइड है, ये फ्रंट साइड आपको ऐसी लगा, जगह लगना है, मतलब प्योरीफायर को आप रूम के अंदर ऐसी जगह लगाइए जहां पे वो प्रॉपर एयर को सर्कुलेट कर सकता है।
जी सर।
कोई कहीं टेबल के नीचे या कबर्ड के साइड में ऐसी जगह छुपा के मत रखिए, आप इसको ऐसे ओपन, थोड़ा सा ओपन एरिया में रखिए ताकि प्रॉपर एयर सर्कुलेशन हो सके। अब आते हैं फैन स्पीड के ऊपर।
जी सर।
फैन स्पीड अगर आपका रूम साइज डेढ़ सौ स्क्वायर फीट तक है, डेढ़ सौ, वन फिफ्टी स्क्वायर फीट तक है, तो आप उसको मीडियम फैन स्पीड पे चलाइए।
अगर डेढ़ सौ से ऊपर है तो हाई फ़ैन स्पीड पे चलाइए, आपको लो फ़ैन स्पीड पे नहीं चलाना है।
जी सर।
और हेज हेज मोड जो है, हेज मोड आपको तभी चलाना है अगर रूम के अंदर बहुत ज्यादा स्मेल है या रूम के अंदर बहुत ज्यादा, मान लीजिए कि आप एक हफ्ते के लिए घर में नहीं थे और एक हफ्ते के बाद आप घर पे वापस आए हैं, तो घर के अंदर ऑब्वियसली बहुत ज्यादा स्मेल होता है ना कमरे के अंदर, तो उस समय आप हेज मोड में चला के आप कमरे के अंदर के प्यूरिफिकेशन को बेटर कर सकते हैं।
जी सर।
और मान लीजिए कि किसी को एस्थमा अटैक हुआ है, एस्थमा अटैक आया है कमरे के अंदर, तो आप उसको हेज मोड में चला दीजिए, तो एस्थमा अटैक बहुत जल्दी जो है ठीक हो जाएगा उनका।
जी सर.
मैं समझा पाया आपको?
Thank you very much sir, thank you very much.
Thank you, thank you.
Okay, अब इंद्राणी मुखोपाध्याय, इंद्राणी जी अनम्यूट करिए अपने आप को। के साथ कुछ प्रॉब्लम हो रहा है। आगे चलते हैं mister Shiv Prasad Sahu.
Good morning sir.
हाँ जी, good morning.
Good morning sir. मैं सवाल पूछे थे कि मशीन कितना देर तक चलाना पड़ेगा, और मेरा दूसरा सवाल यह है कि ये मशीन चालू होने के बाद कोई घर में अगर हम लोग चालू करते हैं तो कितने देर में ये एयर प्यूरिफाई कर पाएगा?
Very good. देखिए, हमारा रिकमेंडेशन ये है कि आप प्यूरिफायर को जो है आप ज्यादा से ज्यादा चला के रखिए, ज्यादा से ज्यादा मतलब अगर आप बेडरूम में आठ से दस घंटे रहते हैं उतनी देर तो चलाना ही चलाना है। और अगर दोपहर को भी बच्चे बेडरूम में रहते हैं और बेडरूम का इस्तेमाल होता है तो मतलब मतलब जिस समय आपके घर को वेंटिलेशन हो रहा हो उस समय ऑफ कर दीजिए।
ओके।
मतलब किचन का जब इस्तेमाल हो रहा है, मान लीजिए किचन का इस्तेमाल हो रहा है तो घर को ज्यादा से ज्यादा वेंटिलेट करिए, उस समय प्यूरिफायर को ऑन मत करिए, प्यूरिफायर ऑफ कर दीजिए। लेकिन बाकी पूरे समय प्यूरिफायर चला सकते हैं। वैसे तो हमारा प्यूरिफायर जो है two four seven three six five designed है कि आप ट्वेंटी फोर सेवन प्यूरिफायर को इस्तेमाल कर सकते हैं, रगेड है, ड्यूरेबल है, ठीक है। लेकिन बारह से सोलह घंटे का इस्तेमाल होने से आपको बेनिफिट बेटर मिलेगा और मेंटेनेंस भी जरूरी है। आ, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि प्यूरिफायर में ये जो फिल्टर है, ये फिल्टर आपके स्क्रीन के ऊपर ये फिल्टर जो दिखाई दे रहे हैं, हेपा फिल्टर को आप पंद्रह दिन में एक बार धूप दिखाना है। प्री फिल्टर को आ, आपको सात आठ दिन में, दस दिन में एक बार वॉश करना है, बहुत केयरफुली वॉश करना है। हाँ, ये मेंटेनेंस आप करते रहेंगे तो आपको बेनिफिट मिलता रहेगा। और बिजली का खर्चा चिंता मत करिए, चूंकि आप बारह से सोलह घंटे चलाएंगे तो महीने में दस से बारह यूनिट पावर कंजम्पशन होगा, वो कुछ भी नहीं है।
अच्छा सर ये मेंटेनेंस क्या माने हम लोग घर से ही कर पाएँगे ना इसके लिए अपने कोई टेक्निक को बुलाना पड़ेगा?
नेक्स्ट घर से घर से घर से सिर्फ़ धूप में दिखाना है ना ये फ़िल्टर को धूप दिखानी है।
माने जैसे एसी का फ़िल्टर जैसे हम लोग माने क्लीन करते उसी उसी तरह।
हाँ। जी बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल।
Okay okay.
मैं थोड़ा दिखा देना चाहता हूँ सबको। ये हमारी air purifier आसान है, यहाँ से उसे आप खोल सकते हैं। खोल दिए, ये जाकर साफ कर लीजिए, इसे निकालिए, इसे धूप में दिखा दें, फिर उसे रख लीजिए। ये बहुत ही आसान है, जिससे कि आप आराम से कर सकते हैं, कोई कर सकते हैं।
Very good very good Sushant.
अब चल, हाँ, और अब चलते हैं, अब ज्यादा समय नहीं है और पंद्रह मिनट का ही समय है, तो मैं चाहूंगा जिन लोगों के अपने सवाल के जवाब मिल चुका है वो अपनी हैंड डाउन कर लीजिए, क्योंकि बहुत से हैंड रेज है तो समय नहीं हो पाएगा इतना। ओके, अब चलते हैं मिस्टर शिव प्रसाद साहू
बट मैं ये बताना चाहता हूँ कि बहुत अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, बहुत बहुत अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं।
जी। जी जी,
इसका मतलब मतलब बहुत बढ़िया people are taking interest.
Yes, आज वही लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं जो कि इसके ऊपर काम कर रहे हैं या करने के लिए बहुत ज्यादा interest.
Thank you.
Ji good morning sir.
Good morning,
Sir मेरा सवाल ये है कि सर जब हम लोगों से बात करते हैं air purifier के ऊपर तो सर मेजर क्वेश्चन ये आता है कि जब हम कोई नया मशीन लेते हैं, नया कोई लैपटॉप ले, जब कोई जो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स है, शुरू शुरू में सर उसका एफिकेसी बहुत बहुत अच्छा रहता है सर, मगर जब वो जैसे वो पुराना होता जाता है उसका एफिकेसी सर धीरे धीरे ड्रॉप होना स्टार्ट होता है। तो ये तो एयर के ऊपर बेस है, तो सर हम उनको क्या आंसर दें कि इसका एफिकेसी किस तरीके से काम करता है या कितने दिन तक इसका एफिकेसी कंटिन्यू रहेगा। और सर मेरा सेकंड क्वेश्चन ये है कि जब मुझे किसी ने क्वेश्चन किया था क्या इसमें कोई कंप्रेसर लगा है, कोई कंप्रेशन के कारण कुछ प्रॉब्लम्स आता है क्या हमारे air purifier में कोई कंप्रेसर है या फिर इसमें फैन है?
आपके पहले क्वेश्चन का ऑलरेडी मोहंती जी ने, सुशांत मोहंती जी ने आंसर दे दिया है कि आपको, आप अगर मेंटेन करते रहेंगे प्रॉपरली, साफ़ सफ़ाई करते रहेंगे तो आपको रिज़ल्ट मिलता रहेगा। This is point number one. Point number two, इसमें कंप्रेसर नहीं है। कंप्रेसर आपके सिर्फ़ एसी में होता है और फ्रिज में होता है।
जी सर, इसका अगर ड्यूरेशन में किसी को कोई किसी को बोलना होता है तो हम कितने दिन तक बोल सकते हैं, कितने घंटे तक बोल सकते हैं इसका एफिकेसी कंटिन्यू रहेगा? अगर मान लीजिए कोई 10 से 12 घंटा जी
आपको कंसिस्टेंट मिलेगा। देखिए, आप फ़िल्टर को साफ़ करते रहिए, फ़िल्टर आप आपके जब तक फ़िल्टर की लाइफ है कंसिस्टेंट रहेगा, और टाइम टू टाइम फ़िल्टर बदलते रहिए।
जी
जब एयर प्रेशर कम हो जाए।
सर प्लाज्मा क्लस्टर का लाइफ है सर, प्लाज्मा क्लस्टर के लाइफ में बारे में ठीक है।
प्लाज्मा क्लस्टर का लाइफ 19,000 आवर्स की है, 19,000 hours.
Okay, thank you sir, thank you so much.
Thank you, thank you.
thank you mister Rajendra Singh ji.
बहुत अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत अच्छा Question आ रहा है।
हाँ जी, good morning sir. Majumdar sir, मैं राजेंद्र सिंह जमशेदपुर से। अ, सर जैसे आपने ड्रॉपलेट हाँ जी सर, जैसा आपने ड्रॉपलेट ट्रांसमिशन के लिए बोला, एक आउटडोर कंडीशन और दूसरा है इंडोर कंडीशन।
हाँ
आउटडोर कंडीशन में जैसा आपने बोला, मैं अ, बोला सर कि ये हवा में वो नेचुरल मूवमेंट होता है और इंडोर में ये क्या होता है, सस्पेंडेड इनविजिबल रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट ये मल्टीप्लाई होता है, तो जिससे अ, खतरा ज्यादा इंडोर में होता है। तो इस चीज को हम यदि अ, अपने गेस्ट को या अपने जो प्रोस्पेक्ट्स है उनको यदि इस चीज को समझाएं बढ़िया तरीके से तो नो डाउट इसका रिजल्ट मिलेगा। बट सर मुझे आपसे एक अ, छोटा सा ये अ, समझना था सर, जैसे इसमें है सर प्लाज्मा क्लस्टर टेक्नोलॉजी, तो सर इस टेक्नोलॉजी को यदि हम उन, उनके सामने इस चीज को रखें तो इसको कैसे डिफाइन करें और ताकि वो कुछ सवाल पूछे सर और हम उसका उस सवाल का बहुत अच्छे तरीके से जवाब दे दें।
हम्म हम्म।
क्योंकि मेरा मानना है सर कि सामने वाले यदि आपसे सवाल पूछते हैं इसका मतलब कि वो इंटरेस्ट है, इंटरेस्टेड है, मेरी बातों को इंटरेस्ट ले रहे हैं और मैं उस सवाल का जवाब दे पाऊं तो फिर ये हो जाता है कि वो पक्का है कि वो इस, इस प्रोडक्ट को लेंगे, जरूर लेंगे। तो ये प्लाज्मा क्लस्टर टेक्नोलॉजी कैसे डिफाइन करेंगे सर, प्लीज थोड़ा सा इसको बताइए सर।
देखिए plasma cluster plasma cluster technology एक नेचुरल प्यूरिफिकेशन सिस्टम है, ठीक है।
राइट।
आप एक आप एक चीज ध्यान रखिए, आपके स्क्रीन के ऊपर हमारे जो प्यूरिफायर है, हमारे प्यूरिफायर आपको आपको एक बेहतर एफिशिएंसी देता है। मतलब अगर बाकी air purifier इम्प्योरिटीज को इतना निकालता है, है ना, आप मेरे वीडियो को देखिए, इतना निकालता है, तो हमारा प्यूरिफायर इतना निकाल सकता है। यह है सबसे पहला बेनिफिट कि प्लाज्मा क्लस्टर की वजह से आपको एक बेहतर एफिशिएंसी मिलता है। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि प्लाज्मा क्लस्टर किन किन चीजों को निकाल सकता है, बैक्टीरिया, वायरस, स्मेल, इन सब चीजों को प्लाज्मा क्लस्टर निकाल सकता है जो बाकी चीजों में पॉसिबल नहीं है। तो हम लोग प्यूरिफायर में क्या दे रहे हैं? प्यूरिफायर में हम एक बेहतर एफिशिएंसी दे रहे हैं। कैसे बेहतर एफिशिएंसी दे रहे हैं? ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज को निकालता है। और कैसे दे रहे हैं एफिशिएंसी? एक बेटर एयर सर्कुलेशन से, जो बाकी ब्रांड के प्यूरिफायर नहीं कर सकता। अब बाकी रहा प्लाज्मा क्लस्टर के बारे में। प्लाज्मा क्लस्टर एक नेचुरल टेक्नोलॉजी है जो पांच काम करते हैं आपके स्क्रीन के ऊपर। पहला, फ्रेश एयर जनरेट करता है। दूसरा, केमिकल और टॉक्सिन्स को डिस्ट्रॉय करता है, जिसका डेमोन्स्ट्रेशन वीडियो मैं आपको भेजूंगा, इसका भेजूंगा डेमो वीडियो। ये बैक्टीरिया वायरस को डिस्ट्रॉय करता है, जिसके पास हमारे सर्टिफिकेट्स है, 128 पेज का जो मैंने सर्टिफिकेट आपको देखा दिखाया मैंने, ये भी भेजूंगा।
चौथा काम क्या करता है, प्लाज्मा क्लस्टर स्टैटिक चार्ज को रिड्यूस करता है। इसका भी एक वीडियो भेजूंगा, स्टैटिक चार्ज को कैसे रिड्यूस करता है और कैसे, क्यों स्टैटिक चार्ज हमारे लिए जरूरी है स्टैटिक चार्ज को रिड्यूस करना। और पांचवा बेनिफिट जो है, स्किन को, स्किन के क्वालिटी को इंप्रूव करता है, इसका भी हमारे पास सर्टिफिकेट है। तो प्लाज्मा क्लस्टर आप ये कह सकते हैं एक नेचुरल टेक्नोलॉजी है जो आपको ये पांच बेनिफिट देता है। मतलब आप खुद सोचिए कि जो स्टैटिक चार्ज रिड्यूस करता है, बैक्टीरिया वायरस को डिस्ट्रॉय करता है और फ्रेश एयर जनरेट करता है और स्किन को क्वालिटी को इंप्रूव करता है, ये टेक्नोलॉजी पावरफुल टेक्नोलॉजी होती है ना। तो ये ये है पॉइंट जो मैं आपको कह सकता हूँ अभी इस समय प्लाज्मा क्लस्टर के बारे में। और आप ये भी कह सकते हैं कि प्लाज्मा क्लस्टर के सर्टिफिकेट है, नेचुरल टेक्नोलॉजी है, पेटेंट है, ठीक है ना। मैं समझा पाया आपको?
जी आ, ओके, आ, अब चलते हैं आगे। मिस्टर अभिषेक मंडल, अनम्यूट करिए अपने आप को।
हेलो हेलो हाँ गुड मॉर्निंग सर।
हेलो, हाँ जी पूछिए।
हाँ good morning, Ram Ram sir. Actually मेरा सर सवाल था मजुमदार सर से। सर हमारा जो हेपा टेक्नोलॉजी है वो बेसिकली क्या वो पैसिव फिल्ट्रेशन करता है कि एक्टिव फिल्ट्रेशन भी करता है?
हेपा फिल्टर का जो टेक्नोलॉजी है वो एयर को, एयर को वैक्यूम क्लीनर की तरह खींच के लेके आता है।
जी जी।
मतलब एयर को खींच के लेके आता है, फिल्टर के जरिए वो प्यूरिफाई करके फिर भेजता है वापस।
अच्छा।
अब अब आप अब आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए एक पॉइंट पे जो मैंने आपको शुरू में एक वीडियो दिखाया था, ये ये वीडियो दिखाया था ना मैंने आपको, है ना, ये वीडियो दिखाया था जिसमें मैंने आपको ये दिखाया था कि हेपा फिल्टर तो हर ब्रांड में होता है, लेकिन एफिशिएंसी एफिशिएंसी हर ब्रांड की एक जैसी नहीं होती।
ओके। जी जी जी। जी जी।
और sharp के केस में एफिशिएंसी बेटर क्यों है?
जी।
क्योंकि हमारे पास एक 20 डिग्री एयर फ्लो और सक्शन है। तो हेपा फिल्टर तभी कामयाब होगा जब ज्यादा से ज्यादा इंप्योरिटीज पूरे रूम के अंदर से आप खींच के लेके आएंगे प्यूरिफायर की तरफ, तभी एफिशिएंसी बेटर होगी ना।
हम्म।
Very good question, very good question.
ji. Ji ji sir. और सर एक सवाल ये है कि हमारे जो basically plasma cluster technology and HEPA technology है सर, क्या ये active filtration and passive filtration दोनों करता है क्या, या at a time active filtration ही करता है ये?
देखिए हेपा फिल्टर और जो फिल्ट्रेशन सिस्टम है वो हमारा पैसिव है। पैसिव का मतलब है हवा को फिल्टर के अंदर से खींच के निकालना। एक्टिव का मतलब एक्टिव प्लाज्मा क्लस्टर टेक्नोलॉजी है जो मशीन के बाहर निकल के काम करता है,
जी जी। जी जी।
ठीक है, वो है active technology.
okay, thank you.
Active technology Sharp के अलावा किसी के पास नहीं है।
हाँ, और okay, thank you sir. Last question एक है आ, सर, अगर हमको आ, ये वाला सिस्टम को ले जाके हमको अगर किसी पे अप्रोच करना है, लाइक हमारा किसी डॉक्टर्स के पास, हमारे दो डॉक्टर्स के साथ हमने बात करके रखा है, उसको अप्रोच इस वजह से करें ताकि जो मेरा बात को उसमें बेटर इफेक्ट पड़े वहां से और हमको अप्रोच करे कि नहीं आप हाँ आप यहाँ से यहाँ से सिस्टम को आप प्रोवाइड कर सकते हैं। Then sir इसको किस तरह से हमको कन्विंस करना पड़ेगा, ये हमको सिर्फ एक लाइन में सर हमको अगर बताना पड़ेगा तो।
देखिए स्टेप्स ध्यान रखिएगा, जो मैंने स्टेप्स आपको बताया। फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप है कि प्यूरिफाई इंफॉर्मेशन लेना, डॉक्टर से इंफॉर्मेशन लेना कि उनकी रूम की साइज कितनी है, उनके डेंटल ऑपरेटरी का साइज कितना है, कंसल्टेशन एरिया की साइज कितनी है, ठीक है ना। उसके बाद फिर आप ये बताएंगे कि हम जो आपको प्रोडक्ट दे रहे हैं ढाई सौ स्क्वायर फीट का है, जो कि बारह स्क्वायर फीट पर मिनट के हिसाब से क्लीन करता है, ट्वेल्व स्क्वायर फीट पर मिनट। ये आप लिख के रखिए, नोट करके रखिए, ट्वेल्व स्क्वायर फीट पर मिनट के हिसाब से क्लीन करता है। और मान लीजिए आपका रूम साइज जो है हंड्रेड स्क्वायर फीट है, तो हंड्रेड स्क्वायर फीट को किस, कित, आ, कितना जल्दी क्लीन कर सकता है, मैं आपको दिखाता हूं। एक, आ, एक मिनट। आ, आप ये मान लीजिए कि आप अगर उनको ये बताएंगे कि हमारा जो cleaning speed बारह स्क्वायर फीट पर मिनट है, और ये देखिए आपके स्क्रीन के ऊपर अभी आ रहा है, ये हमारे क्लीनिंग स्पीड है आपके स्क्रीन के ऊपर, और अलग-अलग रूम साइजेस में किस तरीके की क्लीनिंग एफिशिएंसी देता है। चाहे तो आप इसका ये प्रेजेंटेशन मैं आपको भेज दूंगा, ये वाला जो मैं प्रेजेंटेशन भेजूंगा उसमें ये रहेगा। तो step by step, first step doctor के पास क्या होगा कि आपको उनके एरिया के बारे में पता करना है। पहले आप प्रोडक्ट के बारे में नहीं बताएंगे, पहले उनसे पता करिए कि उनका ऑपरेटरी का साइज कितना है। फिर आप उनको बताएंगे कि हम अपने प्रोडक्ट को जो दे रहे हैं आपको इतने एफिशिएंसी में क्लीन करता है, ये हमारी क्लीनिंग एफिशिएंसी, ठीक है ना। फिर आप उनको बताएंगे कि हमारा जो फिल्टर है, फिल्ट्रेशन सिस्टम बेटर है। आपको याद है हमने फिल्टर, हेपा फिल्टर के बारे में बताया था। और आप सबसे जरूरी बात, ये वीडियो दिखाएंगे। ये वीडियो दिखाने का मतलब है कि हम जो है आपको जो प्रोडक्ट दे रहे हैं एक बेटर एफिशिएंसी दे सकते हैं, ठीक है ना। मैं आपको समझा पाया? धीरे धीरे मतलब ऑब्जेक्शन एक एक करके क्वेश्चंस को हैंडल करेंगे। डॉक्टर का जो क्वेश्चन आएगा वो आप हैंडल करेंगे। तो आप आज जो जो इंफॉर्मेशन मैंने आपको दिया है, डॉक्टर्स के किसी भी सवाल का आप जवाब दे पाएंगे अगर आपने नोट कर लिया। आप, आपसे मैं ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार और दोहरा लीजिए पूरे ट्रे-, ट्रेनिंग को, तो आपको पता लग जाएगा कि स्टेप बाय स्टेप, पहले need creation, objection handling, solution, फिर उसके बाद proof. Steps. First step need generation, understanding the need. Second step objection handling. Third step providing solution. Fourth step proving that Sharp is the best, Vestige is the best. ये है चार स्टेप आपको फॉलो करना है। मैं समझा पाया?
जी, thank you. अब चलते हैं हम मिस्टर हर्ष गुप्ता।
Thank you so much for giving me the chance. तो सर मेरा जो क्वेश्चन है एक सिचुएशन के ऊपर बेस्ड है कि लाइक uh, हमारे रूम में जैसे air purifier रखा हुआ है एंड uh, मैं फॉर एग्जांपल मैं एक मीटर की दूरी पे हूँ उससे एंड uh, मैं एक कोई भी इन्फेक्शन से इन्फेक्टेड हूँ और मैं मेरे को अगर स्नीज आ रहा है, मैंने वहां पे स्नीज किया और उसी वक्त पे air purifier और मेरे बीच कोई पर्सन एंटर करता है तो वो जो ड्रॉपलेट है वो तो इनहेल कर लेगा, तो उनके बॉडी में वो चला जाएगा, तो वो कैसे प्योरीफाई होगा सर?
हम्म। You are absolutely right.
अब क्योंकि
हाँ बताइए।
क्योंकि सर जो आ, मतलब हमारा air purifier है वो तो एयर को अपने अंदर मतलब खींचता है, तो उसके बीच में अगर कोई आ गया तो सर वो कैसे हैंडल?
हम्म। बिल्कुल आपका पॉइंट बिल्कुल सही है, तभी तो हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं, तभी तो हम लोग मास्क पहनने की बात करते हैं, है ना? तो ये ये सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहनने से आपकी प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी। लेकिन अगर जैसे कई बार ऐसा सिचुएशन होता है कि आप मान लीजिए किसी डॉक्टर के पास, डॉक्टर के वेटिंग रूम में बैठे हुए हैं और आपके ऑपोजिट में एक और आदमी बैठे हैं जिसने छींक मारा। आपको आपको इंफॉर्मेशन के लिए बताना चाहता हूं कि जो छींक है वो 160 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से हमारे मुंह से निकलते हैं। 160 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से छींक निकलती है। तो हमारी प्रोबेबिलिटी को कम करने के लिए मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग और air purifier, ये तीन एज ए कॉम्बिनेशन काम करेगा। बट बट मैं आपको पूरे तरीके से गारंटी नहीं दे सकता कि हाँ बिल्कुल भी नहीं होगा, लेकिन प्रोबेबिलिटी को आप रिड्यूस कर सकते हैं। I hope मैं आपको आंसर दे पाया हूँ।
Okay, thank you Harsh ji. अब चलते हैं mister Narendra Mohapatra, Narendra Kumar Mohapatra. Okay, mister Prabhakar Behera, mister
Yeah good morning sir.
good morning.
Good morning.
Sir आज प्रोग्राम से हमें बहुत अच्छा लगा कि हम लोग घर बैठे कैसे एयर प्यूरिफाई का प्रोस्पेक्टिंग कर पाएंगे और कोविड 19 से कैसे लोगों को बचा पाएंगे। लेकिन सर इसके साथ साथ मेरे मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि किसी लोगों के घर में, किसी प्रोस्पेक्ट के घर में air purifier इंस्टॉल करने से पहले उनको हम लोग कैसे दिखा पाएंगे कि आपके घर के अंदर के एयर पोल्यूशन कितना ज्यादा है। ऐसी कोई टेक्निक, जैसे सर बुखार नापने के लिए थर्मोमीटर है, आपने एक डेमो दिखाया था सर, एक मीटर यूज किए थे, वो क्या चीज है? अगर ये हमें प्रोवाइड हो जाता तो हमारा प्रोस्पेक्टिंग और अच्छा हो जाता सर। Thank you sir.
देखिए, आपको आपको air purifier लेना है कि नहीं लेना है, आपके स्क्रीन के ऊपर देखिए, आपको प्योरीफायर लेना है कि नहीं लेना है ये मैटर नहीं करता कि एक तुच्चा सा मीटर आपको क्या रीडिंग दिखाता है।
Ji sir.
क्योंकि आप आ, आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ, थर्मोमीटर सिर्फ टेम्परेचर मेजर कर सकता है, थर्मोमीटर ब्लड Pressure measure नहीं कर सकता।
ओके। जी sir.
ब्लड प्रेशर के लिए अलग से डिवाइस इस्तेमाल करना पड़ता है।
जी सर।
थर्मोमीटर आपका टेम्परेचर मेजर करता है, आपके आपके ब्लड को टेस्ट नहीं कर सकता। ब्लड के अंदर आपके क्या वायरस है, क्या बैक्टीरिया है, क्या प्लेटलेट्स है, वो नहीं मेजर कर सकता।
जी सर।
तो हर एक इंस्ट्रूमेंट की लिमिटेशन होती है। कोई ऐसा सिंगल इंस्ट्रूमेंट नहीं है जिससे आप सारी की चीजें मेजर कर सकते हैं।
Okay.
और सबसे जरूरी बात जो मैंने आपको बताया, इनविजिबल, जितने भी जो खतरा है आज की डेट में सारे के सारे इनविजिबल है।
Okay sir. Okay.
तो प्यूरिफायर लेना है कि नहीं लेना है ये मैटर नहीं करता है कि आपके पोल्यूशन लेवल क्या है, ठीक है ना।
जी सर।
ये मैटर करता है कि आप स्क्रीन के ऊपर, आपके स्क्रीन के ऊपर जो ये सिम्टम्स के नाम लिखे गए हैं, ये सिम्टम्स अगर आपके घर में किसी ऑक्यूपेंट को है, किसी को भी एक दो बार से ज्यादा है और इन सिम्टम से वो लोग भुगत रहे हैं, तो आपको प्यूरिफायर से बेनिफिट मिल सकता है।
ओके, ओके। जी। ओके।
आप ये वाला अप्रोच लीजिए।
जी।
लेकिन आप थर्मोमीटर वाला अप्रोच लेंगे तो अधूरा अप्रोच होगा।
जी सर।
वो कहेंगे ये तो मीटर आपका दिखा रहा है तो अच्छा है, इस, इसमें तो प्यूरिफायर की जरूरत ही नहीं है।
Okay, okay.
लेकिन, लेकिन अगर आप ये चीज, ये चीज दिखाएंगे जो आपके स्क्रीन के ऊपर है, ये हमारे एक्सपीरियंस में है ना, इसको हम महसूस कर पाते हैं।
ओके। जी सर।
अगर घर में कोई बीमार होता है तो इस चीज को हम महसूस कर पाते हैं।
जी। हाँ, हाँ।
तो जो महसूस कर पाते हैं उसका, उसका तो कोई मुकाबला नहीं हो सकता ना। अ-, अगर किसी को एस-, अगर किसी को एस्थमा है और वो दवाई ले रहे हैं एस्थमा के लिए, और आप अगर उनको कहे कि हमारे पास एक ऐसा, अ, डिवाइस है जो आपके मेडिकेशन को सात से दस दिन के अंदर रिड्यूस कर सकता है, तो आपको क्या लगता है जो एस्थमा पेशेंट है वो आपके बात को कंसीडर करेंगे कि नहीं करेंगे?
जी सर, जी सर।
अगर आपने किसी बच्चों, न्यू बॉर्न बेबीज के मदर को आपने ये कहा कि ग्यारह हजार लीटर पोल्यूटेड एयर हर रोज हमारे बच्चे के लंग्स के अंदर अटैक करता है और उसके वजह से हमारी इम्यूनिटी को लड़ना पड़ता है, तो आपने सारी चीजों का ध्यान रखा, पाउडर, साबुन, शैम्पू, ये ग्यारह हजार लीटर क्यों आपने छोड़ दिया? इसके लिए ध्यान रखना क्यों भूल गए? मैं समझा पाया?
जी, अब चलते हैं। Thank you Prabhakar ji. Mister Baroda Mohanty, Baroda Mohanty.
Uh, ji sir, good morning, thank you very much. बहुत इंफॉर्मेटिव था आज का सेशन। Uh, मुझे एक डाउट है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन का जो बैक्टीरिया है जो भी ड्रॉपलेट्स में जाता है, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि अगर इनहेल करते हैं या किसी भी तरीके से हमारे अंदर को जाता है तो we will be affected as corona या कोविड नाइन्टीन अफेक्ट होता है। तो हेपा में या कार्बन फिल्टर में ऐसा क्या चीज है जो उसको न्यूट्रलाइज करता है या वहीं पे खाली रोक देता है, फिल्टर करके छोड़ देता है, क्योंकि उसको खत्म कैसे करता है बैक्टीरिया और जो भी चीजें बाकी को कैसे न्यूट्रलाइज करता है या नेगेटिव में कन्वर्ट करता है?
देखिए, आपको आपको हमने रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के बारे में बताया था। हाँ, ये जो ड्रॉपलेट्स की साइज है, कोरोना वायरस का जो साइज है वो है 0.125 माइक्रॉन।
जी।
अब तो आपको माइक्रॉन क्लियर है, 0.125 माइक्रॉन कोरोना वायरस का साइज है।
जी जी
अब ये जो कोरोना वायरस अकेले हवा में नहीं घूमते, वो ड्रॉपलेट्स के साथ घूमते हैं।
जी।
वो जब ड्रॉपलेट्स के साथ घूमते हैं तो उसकी जो साइज होती है 0.3 माइक्रॉन से ज्यादा ही होता है।
ओके।
आपके स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं 0.3 माइक्रॉन से ज्यादा ही होता है आ, वो ड्रॉपलेट्स के साइज।
जी।
तो वो ड्रॉपलेट्स जो है हेपा फिल्टर के अंदर ट्रैप हो जाएंगे कोरोना वायरस के साथ। तो ड्रॉपलेट्स तो सूख जाएगा, लेकिन कोरोना वायरस का जो स्ट्रेन है वो फिल्टर के अंदर रह जाएगा।
ओके।
तो इसके इसके लिए इसके लिए क्या है कि ये हमारा एंटीबैक्टीरियल फिल्टर है।
जी।
तो एंटीबैक्टीरियल फिल्टर होने के कारण कोरोना वायरस हेपा फिल्टर के अंदर डेड हो जाएगा, डेड, कंप्लीटली डेड। और हमने आपको ये भी रिकमेंड किया कि पंद्रह दिन में एक बार आपको हेपा फिल्टर को धूप दिखाना है।
ओके।
मजुमदार जी हेलो, ठीक है,
कोरोना वायरस और काफी सारे चीजों से आप बच सकते हैं, आप प्रिवेंशन कर सकते हैं। देखिए, गारंटी तो नहीं है कि प्योरीफायर इस्तेमाल करने से किसी भी चीज की कोई गारंटी नहीं है, बट एटलीस्ट आप प्रिवेंशन कर सकते हैं, बचा सकते हैं।
ओके, thank you. तो चलिए लास्ट सवाल, Mamta Sahu.
Hello sir, good morning.
Good morning, नमस्ते।
गुड मॉर्निंग सर, मेरे सवाल है सर, हम तो गेस्ट के साथ कन्वर्सेशन करते हैं तो अ, हम क्या ऐसे कहेंगे कि वो air purifier जानने के लिए इंटरेस्ट करेंगे? हाँ, ऐसा कुछ है।
क्या मैं एक बार और पूछेंगे प्लीज?
सर हम तो गेस्ट के साथ बात करते हैं, जैसे कि कन्वर्सेशन हो जाता है कैसे भी करके, तो हम ऐसे कौन से पॉइंट कहेंगे कि कैसे माने बात करेंगे कि air purifier air purifier की बात बातें क्या करेंगे, वो इंटरेस्ट दिखाएंगे कि air purifier क्या है। बहुत लोग भी जानते नहीं हैं कि air purifier कौन क्या है, तो इसलिए।
वेरी गुड क्वेश्चन, ये इनफैक्ट बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। आपके स्क्रीन के ऊपर देखिए, अलग अलग कैटेगरीज के बारे में मैं बताया था मैंने आपको कि किन कैटेगरीज को प्योरीफायर से फायदा हो सकता है, है ना? आपके स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं आप?
हेलो?
यस यस, देख पा रहे हो।
हाँ, तो ये देखिए, मान लीजिए मैं आपको दो एग्जाम्पल देता हूँ, दो एग्जाम्पल, एक है एस्थमा के लिए और दूसरा है न्यूबॉर्न बेबीज के लिए, ठीक है। दो एग्जाम्पल देता हूं कि इससे आपको पता लगेगा कि अप्रोच, शुरुआत कैसे करनी है। मान लीजिए कि सुशांतो जी, क्या आपके साथ, आप मेरे साथ रोल प्ले करेंगे?
जी।
मान लीजिए सुशांतो जी जो है का रेफरेंस मुझे किसी से मिला है और मैं सुशांतो जी से बात करूंगा, ठीक है ना। और मुझे पता है कि उनके घर में कोई ऐसे हैं जिनके लिए सुशांतो जी जो है एस्थमा के मेडिसिन परचेज करते हैं। यह है सिचुएशन। अब इस सिचुएशन में मैं कैसे बातचीत शुरू करूंगा और मैं air purifier के बारे में इंटरेस्ट कैसे जनरेट करूंगा, ठीक है। शुरू करते हैं। Sushant ji,
ji.
Good good morning sir, मैं एक health and wellness health and wellness company को रिप्रेजेंट करता हूं और मेरे को आपका रेफरेंस जो है संजीव जी ने दिया है आपका रेफरेंस मुझे, और आ, मुझे मुझे ये मालूम चला, आप प्लीज मेरी बातों का बुरा मत मानिएगा, मुझे ये मालूम चला कि आप एस्थमा के मेडिसिन परचेस करते हैं, एस्थमा और एलर्जी के मेडिसिन परचेस करते हैं।
Good morning. जी। ओके। जी। हाँ जी।
तो अगर if you don't if you don't mind, क्या आप ये अपने लिए परचेस करते हैं क्या आपके किसी फैमिली मेंबर्स के लिए?
जी जी। आ, अपनी मदर के लिए परचेज करता हूँ, उनको अस्थमा है।
अच्छा, तो ये मेडिसिन ये मेडिसिन जो है आप कितने साल से परचेस कर रहे हैं? आप जो भी लोग जो भी लोग जो भी लोग मेरी बात को सुन रहे हैं, प्लीज आप मेरे क्वेश्चंस को ध्यान दीजिएगा।
करीबन हो गया सात आठ साल से।
सुशांत जी सॉरी, आप ये जो है कितने सालों से आप ये परचेस कर रहे हैं मेडिसिन?
हाँ, करीबन सात आठ साल हो गया।
सात आठ साल से परचेस कर रहे हैं। अच्छा, ये पिछले सात आठ सालों में, पिछले अगर मैं बोलूं पिछले एक दो साल में क्या मेडिसिन की फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है?
हाँ, धीरे धीरे बढ़ रहा है। पहले तो बस टैबलेट ले रहे थे, अभी तो उनको इन्हेलर लेना पड़ रहा है।
अच्छा, मतलब मेडिसिन की फ्रीक्वेंसी बढ़ बढ़ रही है और मेडिसिन का जो स्ट्रेंथ है, दवाई का जो डोज है वो भी बढ़ रहे हैं, ठीक है ना?
जी।
सर मैं आपको ये बताना चाहता हूं सर, आप if you don't mind कि आपको तो मालूम ही होगा कि ये जो मेडिसिन हम लेते हैं एलोपैथिक मेडिसिन, ये केमिकली प्रोसेस्ड होते हैं, इसमें इमीडिएट बेनिफिट तो मिलता है लेकिन इसके लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट्स होते हैं। हम लोग एक हेल्थ एंड वेलनेस एक हेल्थ एंड वेलनेस कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं और हमारे पास कुछ प्रोडक्ट्स है।
ये तो सही है। ओके।
प्रोडक्ट्स बताइएगा, air purifier नहीं, हमारे पास कुछ प्रोडक्ट्स है जिससे ये जो एस्थमा के मेडिकेशन है ये सात से दस दिन के अंदर फिफ्टी परसेंट तक रिड्यूस कर सकते हैं। तो क्या आप इसके बारे में जानना चाहेंगे?
मतलब मतलब आपके पास कुछ है जिससे कि आ, अस्थमा की मेडिसिन कम हो जाए?
इस हमारे पास कोई प्रोडक्ट हमारे पास कुछ प्रोडक्ट्स है जिससे एस्थमा के मेडिकेशन एस्थमा के मेडिकेशन 50 परसेंट तक आप रिड्यूस कर सकते हैं।
अच्छा।
तो क्या आप इसके बारे में जानना चाहेंगे?
हाँ। हाँ, जरूर जानना चाहूंगा।
ठीक है, तो क्या मैं आप आपसे मिल सकता हूँ एक बार या कोई वीडियो कॉल कर सकते हैं आपके साथ, जिससे कि मैं आपको बताऊं कि ये हम आप, आप अस्थमा क्यों होते हैं, अस्थमा के मेडिकेशन किस तरीके से काम करते हैं और हमारा जो प्रोडक्ट है वो किस तरीके से नेचुरली विदाउट साइड इफेक्ट्स आपको अस्थमा के मेडिकेशन रिड्यूस करने में मदद करता है।
जरूर जरूर, आ, मुझे वीडियो कॉल कर लीजिए, आज के समय तो बेटर होगा वो।
ठीक है, तो क्या मैं हाँ, तो क्या मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर पाया कि एक इंटरेक्शन किस तरीके से होता है और स्टेप बाय स्टेप देखिए, मैंने कुछ नहीं बोला, सुशांतो जी ने खुद अपना सिचुएशन हमें बता दिया है। ये होता है बेस्ट। आपको प्रोस्पेक्ट अगर खुद बता रहे हैं तो इसका मतलब you are understanding the pain, he is also understanding the pain, फिर सोल्यूशन जो है बहुत इजी हो जाता है देना। ठीक है, तो नेक्स्ट जो है बच्चों के बारे में मैंने बताया था कि बच्चों के केस में कैसे अप्रोच करेंगे, कि बच्चों के मदर्स को अप्रोच करना है। कि आप एक बात सोचिए, जब बच्चे पैदा होते हैं तो हम हर एक चीज का ध्यान रखते हैं, साबुन, तेल, शैम्पू, लेकिन क्या आपको ये मालूम है कि हर रोज ग्यारह हजार लीटर पोल्यूटेड एयर बच्चों के लंग्स के अंदर से गुजरता है और जिसके कारण जो है ये बच, बच्चे के इम्यूनिटी सिस्टम को प्रेशर पड़ता है और बार-बार बच्चे बीमार पड़ते हैं। तो क्या आप इसको इग्नोर करना चाहेंगे या मतलब आप कोई प्रिवेंशन लेना चाहेंगे? हमारे पास कुछ नेचुरल प्रिवेंशन है जो बच्चे के इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रेंथन कर सकता है और ओवरऑल डेवलपमेंट को भी बेटर कर सकता है। Is that okay sir?
Yes sir, perfect है सर, ये परफेक्ट। आपने स्लाइड में तो सब कुछ क्लियर है। ओके, वैसे और बहुत से सवाल है, लेकिन मैं सबको ये बोलना चाहूंगा कि अभी आ, समय की कमी है, तो जो भी सवाल है आप पूछना चाहते हैं तो मुझे पर्सनली मेरे नंबर में मैसेज कर सकते हैं, और जिनको चाहिए मैं मजुमदार जी के नंबर भी आपको प्रोवाइड कर लूंगा, उनसे भी कुछ जरूरी बात है तो उनसे भी आप बात कर सकते हैं।
हाँ,
और बस अब और एक सवाल,
बट मैं ये बताना चाहता हूँ कि बहुत बहुत अच्छे सवाल है, बहुत अच्छे, वेरी रेलिवेंट.
बस और एक सवाल हम ले लेते हैं मिस्टर नरेंद्र महापात्र जी का। एक बार अनम्यूट कर लीजिए अपने आप को, Narendra Mahapatra ji. Okay sir, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से नहीं हो रहा है। अब इनवाइट करना चाहूंगा मिस्टर संजीव कुमार सिंह जी को सामने। Mister Sanjeev Kumar Singh.
Sir, patient, good morning sir.
Good morning Sanjeev ji. आ, मैं चाहूंगा अपने लास्ट में सवाल है वो करें और प्रोग्राम को एंड करें।
Ji sir, thank you sir, thank you, that was so nice, thank you Shubhendu ji, इंतजार कर रहे थे uh, हमेशा आपसे मिलने के लिए।
Thank you, thank you sir.
और मैं सबसे पहले आपको और एक thanks देना चाहूंगा कि कल आपने वो वीडियो बना करके भेजी, जिससे कारण से बहुत सारे लोगों को और अच्छा लगा कि this is called relationship, बहुत अच्छा जो आपके साथ हमेशा बिल्ड रहा है। सर, प्रोग्राम को कंप्लीट करने से पहले मेरे कुछ, अरे सर, प्रोग्राम को कंप्लीट करने से पहले मैं कुछ कॉमन सवाल करना चाहूँगा जो कि एक आम आदमी समझ लेता है कि ये प्रोडक्ट अच्छा है।
सब आपके कारण।
हो सकता है सर वो पढ़ा लिखा ना हो, राइट? हो सकता है उसके अपलाइन, मैं बिजनेस की बात कर रहा हूँ, हो सकता है उसको अपलाइन उसके बारे जानता नहीं हो, उसने कहीं वीडियो आपका देख लिया था और या अटेंड कर लिया तो उसको अच्छा लगा, जाके घर में खरीद के ले आया। तो मैं कुछ कॉमन सवाल पूछना चाहूँगा जो शायद हमारे जो व्यूअर्स है उनको भी ये फायदा होगा। सर मैंने जो कुछ नोट डाउन भी किया था कि मैंने आज तो सर आपने बहुत अच्छा चीज बता दी है कि जो हमारे ये मौसम है ये सर्द का मौसम है, राइट, और सर्द में सर्दी हो जाती है तो उसको एस I R D आपने पढ़ा था सर्द, उसको मैंने बोल दिया <laughs> यहाँ पे, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपने जो बताया, तरीका जो बताया आपने, और वाकई मैं भी फील करने लगा था, मैं भी फील करने लगा कि हाँ ये वाकई सही है। और उस हिसाब से जब आपने ये बताया कि एयर फ्लो जो ऊपर होता है उसके बजाय ये ट्वेंटी डिग्री टर्न किया हुआ था, नेचुरली ये रोटेट करेगा जो आपने वीडियो दिखाया। सर मेरा सवाल जो कॉमन चीज है उसमें पूछना चाहूँगा कि कोई डिस्ट्रीब्यूटर आके खरीद लिया और लेके घर चला गया, उसको ये भी नहीं पता है कि उसमें कोई पेपर है, कुछ रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, तो क्या कोई ऐसा प्रोसेस है जिसको हमको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है तो sharp के लोगों को पता चले और बाद में जो वारंटी वारंटी का होता है, कुछ ऐसा है क्या सर इसमें? जी
देखिए, अगर बायर और यूजर सेम है, हाँ, अगर बायर और यूजर दोनों सेम है तो कोई रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं, चूँकि vestige से हमें डेटाबेस मिल जाती है।
जी
लेकिन अगर बायर और यूजर अलग है, हाँ, तो आप हमारे वेबसाइट पे रजिस्टर कर सकते हैं।
ओके जी।
वैसे तो रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी नहीं है, हाँ, क्योंकि डेटा हमारे पास आता है, आप उनको बस इनवॉइस कॉपी दे देंगे तो उसके लिए वही वारंटी माना जाएगा।
ओके सर एक और क्वेश्चन है जो मैंने देखा कि आ, मैं ये सैप खरीदता हूँ, that is Sharp air purifier, Sharp खरीदता हूँ तो और उसको मैं पाँच महीने तक उसको यूज नहीं किया हूँ किसी कारण से, घर में पड़ा हुआ है, उसके बाद मैं उसको यूज करता हूँ तो वारंटी कब से शुरू होगा, डेट ऑफ परचेजिंग से या मैं जब से उसको इस्तेमाल करूँ, कैसे मैं पता करूँ?
हम्म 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 वेरी गुड क्वेश्चन। ये air purifier के केस में डेट ऑफ वारंटी से होगा, डेट डेट ऑफ परचेज से होगा, और वाटर प्यूरिफायर के केस में डेट ऑफ इंस्टॉलेशन से होगा।
ओके राइट सर, क्योंकि कुछ लोगों को ये दिमाग में आता होगा कि पाँच महीने से रखे हैं, जब खोले उस वक्त से एक साल ऐसा, इसलिए मैंने ये सवाल पूछा आपसे। सर एक और चीज है कि आ, हम लोग फिल्टर को साफ कर सकते हैं, जैसा आपने बोला पंद्रह मिनट दिन में करना चाहिए, हम उसको फिल्टर चेंज भी कर सकते हैं, जब समय आ जाता है तो चेंज भी कर सकते हैं, ये कॉमन कस्टमर डिस्ट्रीब्यूटर खुद कर सकता है, लेकिन उस मशीन के अंदर कुछ अगर पार्टिकल्स चले गए हैं, गंदगी हो गई, तो उसको कैसे साफ करेंगे?
देखिए, एक डीप क्लीनिंग होती है, हम लोग वारंटी के दौरान डीप क्लीनिंग सर्विस फ्री होती है। आप कॉल लॉग कर सकते हैं हमारे टोल फ्री नंबर पे, और हमारा आदमी आपके घर पे जाके प्रॉपर डीप क्लीनिंग करता है।
ओके फाइन, यानी कि उसको कॉल लॉक करना पड़ेगा उसको ताकि लोग आकर के
बट अगर अगर आप अगर आप फिल्टर फिल्टर को अगर आप फिल्टर को रेगुलर साफ करते हैं तो आपको प्रॉपर रिजल्ट मिलता रहेगा।
जी।
एक और चीज ध्यान रखना है, जो आ, फिल्टर के ऊपर का हिस्सा है ना, ये देखिए, ये जो आपके स्क्रीन के ऊपर अभी ये जो फिल्टर के ऊपर का हिस्सा है, आ, इस इस हिस्से में अगर डस्ट ना जाए तो अच्छा है, मतलब इसको ढक के रखेंगे तो बेटर होगा।
जी।
मतलब जब ऑन नहीं है तो अगर ढक ढक के रखेंगे तो मशीन के अंदर धूल मिट्टी कम जाएगी।
ओके, तो फ्रेंड्स ये आपने देखा कुछ सवाल
जब जब यूज नहीं हो रहा है, जब यूज नहीं हो रहा है उस समय।
जी जी। तो फ्रेंड्स आपने ये जाना कि रिगार्डिंग आपको अगर कुछ असिस्टेंस चाहिए तो हमारे कॉल टोल फ्री नंबर्स हैं जो कि आपको उस पेपर्स में मिल भी जाएगा। और साथ ही साथ फ्रेंड्स आपने ये देखा कि अगर हम उसको वाकई यूज नहीं कर रहे हैं तो उसको ढक के रखें, क्योंकि कोई भी चीजों में है पार्टिकल्स बढ़ते बढ़ते तब आपको दिखता है क्योंकि धूल जम गया है, वरना उससे पहले से तो कितना धूल अंदर जा चुका होगा जो हमें नहीं दिखता है। तो ये आपके प्रॉपर्टी है, आपको इसको सेव करना है तो आप कितना अच्छा से इसको रखेंगे तो ये ज्यादा हमें और माने इफिशियंसी उसकी काफी बढ़ी रहेगी। तो सर मैं बोलना चाहूंगा कि आज का प्रोग्राम बेहद खूबसूरत रहा, बहुत अच्छी जानकारियों के साथ आपसे मुलाकात हुई और जैसा कि हम कल से इंतजार कर रहे थे कि कुछ नया होने वाला है, कुछ नई जानकारी आज मिलने वाली है और बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया उस चीज को। मैं भी इसको ध्यान दूंगा। और हाँ, ये वाकई अगर मैं बोलूं कि अगर जिन लोगों ने नोट्स बनाई होंगी या वीडियो रिकॉर्डिंग किया होगा या फिर इसके बारे जो आगे और समझेंगे, वो अपनी बिजनेस को, ठीक है, बिजनेस को 50% और बढ़ा लेंगे। जैसे सर ने कहा कि जहां 10 होता था वहां 50 हो सकता है, yes, because knowledge is always power, right.
बिल्कुल।
तो thank you sir, thank you so much and
Okay, thank you sir. Sir complete करने से पहले एक सवाल आ, हमारे व्यूअर्स लिख के पूछे तो वो मैं पूछना चाहता हूँ, क्योंकि आ, वो सवाल बहुत से लोगों की तरफ से हमें भी आता है। SHARP की air purifier जो कि हमें बस vestige के माध्यम से मिलता है और vestige के डिस्ट्रीब्यूटर उसे परचेस कर सकते हैं, लेकिन आ, आ, कुछ लोग है गलत तरीके से उसे कुछ ई कॉमर्स साइट में भी बेच रहे हैं, हाँ, जो कि इलीगल है, उसको ऊपर एक्शन लिया जाता है जब वो पकड़े जाते हैं ऐसा कुछ है। लेकिन फिर भी कभी कभार कुछ ई कॉमर्स साइट में आ जाते हैं और कभी कभार कुछ लोग हैं जिसे प्राइस कट करके अंडर प्राइस भी बेचते हैं, तो ऐसे में आ, कुछ लोगों को दिक्कत आता है, तो वो वहां पर क्या करें?
हम्म।
जैसे हम किसी से बात किए, तुरंत उसने अगर नेट में चेक कर लिया कहीं उस अंडर प्राइस कहीं दिख रहा है, फिर वो पूछ रहा है आप तो इतने प्राइस बोल रहे थे, हमें इतना दिख रहा है, तो वहां पर एक प्रॉब्लम आता है, तो उसे कैसे फेस करें?
देखिए, मैं दो तरीके से इसको हैंडल करना चाहता हूँ। आपके स्क्रीन के ऊपर आप देख पाएंगे कि ये हमने एक पोस्टर बनाया, हम लोग अभी तीन साल की वारंटी दे रहे हैं, आपके स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा।
जी
हम लोग two plus one year additional warranty दे रहे हैं, फर्स्ट जुलाई से लेके thirty first March twenty twenty one तक तीन साल की हम वारंटी देंगे।
हाँ, two plus one year.
और ये पोस्टर जो है मंडे या ट्यूसडे तक vestige के फेसबुक पेज पे और सब जगह जो है ये व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज आ जाएगा। लेकिन आप खुश, आप, आपको मैं ये पहले ही दिखा दे रहा हूँ, ये जो पोस्टर है हमने बनाया वारंटी के लिए, ये पर्टिकुलरली वारंटी के लिए पोस्टर है।
जी।
मैं इसको जूम कर रहा हूँ और जूम करके आप ये देख सकते हैं कि इसमें थ्री इयर्स की वारंटी है और इसमें क्लियरली देखिए आपके, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये लिखा, यहाँ पे लिखा हुआ है इंपॉर्टेंट नोट, आप इसको पढ़िए सुशांत जी, आप इसको पढ़िए जरा,
Important note. हाँ, okay. Important note, model number F P J three zero M B जो कि हमारी मॉडल है, is exclusively sold through the direct selling network of Vestige. Buying or selling this model on any e-commerce portals are unauthorized and no warranty is application applicable on such transactions.
ठीक है ना? तो ये क्लियर है, क्लियर है ना?
ये, ये बहुत अच्छा हुआ जी, ये क्लियर है
तो क्या होगा, क्या होगा कि आप, आप लोगों के पास ये वारंटी एक्सटेंशन का पोस्टर मिल जाएगा आपको, ठीक है ना? ये मंडे ट्यूसडे तक आपको सबको ये वारंटी एक्सटेंशन का पोस्टर मिल जाएगा और इसी पोस्टर में ये लिखा हुआ है। और एक और, एक और चीज मैं दिखाना चाहता हूँ आपको, एक और इंफॉर्मेशन मैं देना चाहता हूँ जिससे भी आप इसको टैकल कर सकते हैं। जो मैं प्रेजेंटेशन आपको भेजूंगा, हाँ, जिस प्रेजेंटेशन को मैं भेजूंगा उस प्रेजेंटेशन का जो लास्ट के दो शीट है आपके स्क्रीन के ऊपर अभी जो लास्ट के दो शीट है, इसमें आप देख सकते हैं कि हमने अपनी तरफ से क्या किया है।
जी,
हमने अपनी तरफ से अपने आ, आ, हमने अपनी तरफ से एमआरपी स्टिकर के ऊपर लिख दिया है। देखिए, exclusively brought to you in India by Vestige, warranty void if purchased from any e-commerce portal.
okay
ये एमआरपी स्टिकर पे लिखा हुआ है, वारंटी कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है,
ओके, मतलब जो प्रोडक्ट की, अच्छा प्रोडक्ट के पैकेट के ऊपर जो स्टिकर लगा है उसमें भी लिखा रहेगा।
बिल्कुल एमआरपी स्टिकर पे लिखा है, वारंटी कार्ड पे लिखा है, हमारे वेबसाइट पे भी लिखा है, ठीक है।
ओके जी,
और अमेज़न पे, अमेज़न पे भी हमने लिख रखा है। अमेज़न वाला पेज भी अगर आप कहेंगे तो मैं अमेज़न वाला पेज भी आपको दिखा देता हूँ। एक मिनट रुकिए, हाँ एक मिनट रुकिए, अमेज़न वाला पेज भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ।
हाँ थोड़ा दिखा दीजिए जी।
अमेज़न मैं अभी दिखाता हूँ आपसे। इससे तो आपको पता लग ही गया होगा जितना मैंने अभी तक आपको बताया, ये, ये तो इंफॉर्मेशन है ही है, लेकिन साथ के साथ मैं आपको, हाँ अभी अमेज़न पे हमने क्या लिखा है ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ।
ये ये बहुत अच्छा हुआ जी।
एक मिनट, थोड़ा सा ढूंढ रहा हूँ शायद।
यहाँ पर एक चीज है मेंशन ऑन वेबसाइट, यानी आपकी वेबसाइट के ऊपर भी लिखा हुआ है can be confirm from call centre.
हाँ
हाँ ये अच्छा हुआ, उनको हम बोल सकते हैं कि तुरंत कॉल सेंटर में फोन करो और उनसे पूछ लो ये कहाँ से मिलता है और ई कॉमर्स से खरीदेंगे तो क्या प्रॉब्लम होगा, वहां डायरेक्ट बात कर लीजिए। ये भी अच्छा हुआ।
ये हम कॉल सेंटर में भी उनको फोन करा के उनसे ये कर सकते हैं ई कॉमर्स से जो मिल रहा है इसको वारंटी नहीं मिलेगा।
एक मिनट होल्ड करिए।
सर मैं तब तक कुछ बोलना चाहूँगा कि मैं जस्ट हमारा जो प्रोडक्ट है उसको मैंने अमेजन में सर्च किया है, ठीक है, वो कम रेट में वहाँ पे बेच रहे हैं।
हाँ हाँ।
कस्टमर क्वेश्चन एंड आंसर्स का पार्ट है, वहाँ पे किसी ने ये लिखा है कि
हाँ वो दिखा देंगे? मैं मैं वही दिखाना चाह रहा था, आप दिखा देंगे संजीव जी, स्क्रीन शेयरिंग कर देंगे?
सर सर लेकिन हमें यहाँ पे ये लिखा हुआ कि गारंटी मिल सकती है, तो लिखा है कि yes guarantee and warranty will be provided by the Sharp. How much warranty on the product? One year. How many years of warranty? One year. ऐसा करके ये अभी आर जो दिख रहा है मुझे।
नहीं, वो तो वो तो कोई भी कहेगा तो आप बिलीव नहीं करेंगे ना।
हाँ हाँ, लेकिन आम जनता को हम कैसे बताएंगे? वो तो बोल रहे हैं कि तो
अमेज़न के पेज पे आप अमेज़न के पेज खोलिए एक बार, आप स्क्रीन शेयर कर दीजिए, स्क्रीन शेयर कर दीजिए।
हाँ मैं खोला हुआ हूँ सर।
अच्छा
ओके सर, मुझे ये प्रेजेंटर बना
एक मिनट संजीव जी, मैं आपको प्रेजेंट कर देना।
जी sir.
Okay okay, now you are present.
Sir sir मेरी स्क्रीन डिस्प्ले हो रही है
नहीं, अभी तक आया नहीं।
अभी तो आ गया, दिख रहा है स्क्रीन।
सर? सी अमेजन का मेन पेज जो खुला हुआ है।
हाँ, मैं आप वहां पे उसमें जाइए।
शुभेंदु सर देख सर्च में।
हाँ
यस सर, यहाँ क्या लिखूं सर?
नहीं, आप, आप आपको कहाँ से मिला था? आप अभी कह रहे थे ना कि आपको दिख रहा है।
सर ये ये देखिए, ये ये अभी दिख रहा है सर। जस्ट मैंने SHARP AIR PURIFIER लिखा था गूगल पे, तो यहाँ मुझे ये वाला दिख रहा है sharp का जो हम लोग का J thirty M B for homes and office.
हाँ हाँ, वो वाला पेज खोलिए आप।
इसको मैंने हाँ, इसको मैंने खोला।
दिख नहीं रहा है, वो वाला पेज नहीं दिख रहा है।
हाँ सर, वो जस्ट उसको खोल रहा हूँ सर। ये पेज यहाँ खुला सर, आपको दिख रहा है
हाँ, आप खोलिए उसको, ओपन करिए। ये अमेज़न वाला करिए, अमेज़न वाला।
सर? सर अमेजोन का ही है,
हाँ खोलिए, खोलिए पेज को खोलिए।
अमेजोन ये खुला हुआ सर, स्क्रीन पे मुझे दिख रहा है।
नहीं, अभी तक मेरे पास नहीं पहुंचा स्क्रीन।
हाँ हाँ
उसमें रिव्यू, रिव्यू वाले सेक्शन पे जाइए एक बार।
आपको अच्छा, रिव्यू सेक्शन में।
ओके
मजुमदार जी आप गो टू वेबिनार की को मिनिमाइज करके फिर मैक्सिमाइज कर लीजिए तो फिर आ जाएगा।
हाँ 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 अब देखा ना, आप एक काम करिए, फोर आंसर्ड क्वेश्चंस लिखा हुआ है ना, फोर आंसर्ड क्वेश्चंस, और
जी जी जी। फोर आंसर्स क्वेश्चन।
वहां पे क्लिक करिए। हाँ
हाँ सर, यही वाला मैं दिखाना चाह रहा था तभी।
हाँ, उस पे देखिए ना, उस पे लिखा हुआ है नो वारंटी।
सर यहाँ पहला क्वेश्चन है will anybody come for installation. Second question is can get warranty from Sharp company. तो आंसर यहाँ दिया yes guarantee and warranty will be provided by the Sharp.
Sharp, Sharp का होगा ना, sharp का आंसर होगा, sharp की तरफ से हमने आंसर डाला है।
ने यहाँ दिखा है बाय न्यूट्रीपिक्स दिया हुआ है जो सेलर है।
हाँ, तो न्यूट्रीपिक्स अगर कहता है तो आप मानेंगे वारंटी, लेकिन मैं भी
सर वो तो आम आम जनता वो तो बताना मुश्किल हो जाएगा ना न्यूट्रीपिक्स क्या है फिर उसके बाद।
हाँ मैं समझ रहा हूँ, लेकिन आ, आ, लेकिन क्या है
हाँ, मजुमदार जी एक काम करिए, आप जो बोल रहे हैं उसको थोड़ा आ, निकाल के मुझे उसकी भेज दीजिए, स्क्रीनशॉट होगा या जो भी होगा तो हम उसे ग्रुप में फॉरवर्ड कर लेंगे।
हाँ सर वो
हाँ मैं तो ये जो दो चीजें जो है, एक मिनट होल्ड करिए, कि हर रोज कोई नया नया जो है लोग पोस्टिंग डाल देते हैं।
जी।
ये एक नया पेज का पोस्टिंग है, क्योंकि पहले जो था, पहले हमने लिख रखा था।
हाँ वही है।
हाँ हाँ राइट, मेरे को मिल गया, मैं अब स्क्रीन शेयरिंग करता हूँ,
अच्छा अभी आप शो कर लीजिए, आप शो कर लीजिए। हाँ
मैं दिखाता हूँ आपको, मेरे को मिल गया है। ये देखिए, ये देखिए जो आ, संजीव जी, संजीव जी अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो आप, आप जिस पेज पे देख रहे हैं ना, उस पे रेटिंग्स वाले, रेटिंग्स वाले पे जाइए, रेटिंग्स,
yes sir, yes sir, yes sir देख रहा हूँ जी। ओके ओके ठीक है सर, जाता हूँ
ये आपके जैसे स्क्रीन के ऊपर अभी दिख रहा है ना रेटिंग,
जी
जी जी जी।
ये, ये लिखा हुआ है ना, no warranty claim if product purchased online. ये भी इमेज जो मैं आपको दिखा रहा था ये ऑलरेडी पोस्टेड है,
ओके राइट।
दिखा?
अच्छा ये कस्टमर रिव्यू में है, ये
जी।
हाँ
अच्छा हाँ, कस्टमर कस्टमर रिव्यू में
कस्टमर रिव्यूज में जाइए, कस्टमर रिव्यूज में आपको
ठीक है ना?
हाँ सर, वो तो वो मिला बट
नहीं, एक्चुअली ये है कि बहुत से अलग अलग अमेज़न में, अमेज़न हो या फ्लिपकार्ट, उसमें होता क्या है कि उसमें बहुत से अलग जो मर्चेंडाइजर है या जो भी वो लोग डाल देते हैं। तो एक में ये बनाया गया, अभी दूसरा ऊपर डाल दिया जो आप देख रहे हैं।
I think I think I think ऐसा है ना, ये ये वाला इमेज जो है आपको बहुत काम आएगा, ये वाला मैं सर्कुलेट कर दूंगा,
ये सबसे बेहतर है जी।
जी जी सर, जी ये बढ़िया रहा।
है ना। ये ऑफिशियल, ये संजीव जी इससे मदद तो मिलेगा ना?
हाँ,
जी सर, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट
इससे हंड्रेड परसेंट मदद मिलेगी।
जी।
ठीक है सर, इसको भी हम लोग सर्कुलेट करा देंगे जल्दी से जल्दी।
ये बेटर, ये बेटर, ये बेटर होगा।
Okay, thank you Majumdar ji. आ, आज आए और इतने बेहतर तरीके से बहुत कुछ नई जानकारी दी और सबसे बड़ा चीज है ये सवाल जवाब के अंदर ना बहुत से डाउट भी क्लियर हो गया।
Thank you, थैंक यू, बहुत अच्छा सवाल आया था और संजीव जी के भी सवाल जो कॉमन सवाल थे बहुत अच्छे थे।
जो डाउट था वो सब क्लियर हुआ।
Thank you, thank you so much, thank you so much, wish you well.
Okay, thank you, thank you Majumdar ji, thank you.
Thank you sir, thank you so much.
और आज के इस वेबिनार को हम यहीं पर कंप्लीट करना चाहेंगे। Thank you.